बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी लोगों को स्क्रीन दिख रही है सही से? किसी को आवाज आने में दिक्कत, स्क्रीन में दिक्कत किसी को?
No sir.
नहीं sir.
Okay, बहुत बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तो टेंथ यूनिट का ये कोर्स है। टेंथ टेंथ यूनिट में आमतौर पे जो है कोई लिखित चीज तो हम पढ़ नहीं सकते क्योंकि ऐसी चीजें हैं, और जो है हाँ हम जो है शहरों वगैरह के बारे में कुछ नोट्स बना रहे हैं वो तो आपको भेजेंगे, लेकिन हम ज़्यादातर जो है इसमें जितने भी क्वेश्चन हो सके पाँच सौ, छह सौ, सात सौ जितने भी क्वेश्चन हो सके, जो भी पी वाई क्यूज में क्वेश्चन आए हैं या जो आ सकते हैं, कुछ हम भी बनाएंगे दो सौ क्वेश्चन, तो इसमें हम पढ़ने की कोशिश करेंगे ताकि इसका कोई ऐसा पहलू ना छूट जाए जिससे जो है क्वेश्चन आने के चांसेस हो इंशाअल्लाह। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन जो है एक सवाल है कि जो है अय्यिन अल जुमला अस्सहीहा मिम्मा यली फौकल अशजारी तुयूरुन कसीरा फौकल अशजारी तुयूरुन कसीरुन फौकल अशजारी तुयूरुन कसीरात फौकल अशजारी तुयूरन कसीरतन। तो असल मकसद जो है इस सवाल के पूछने का यह है कि इसमें जो गलत है वो गलत क्यों है, हमें ये पता होना चाहिए। कौन शुरू करेगा, बताएगा कौन मुझे?
सर ऑप्शन नंबर सेकंड सही है और पहला इसलिए गलत है क्योंकि खैर की।
जी जी मैं बताऊं,
आरा, आराम से आराम से एक एक करके बताइए कोई।
भाई नंबर आप नाम लीजिए सर, कौन बताएगा?
जी जी, ओके ओके, चलिए फायजा ने शुरू किया है, पहले फायजा आप ही बता लीजिए इसको। फायजा शुरू कीजिए आप। जी
ऑप्शन नंबर टू सही होगा और फर्स्ट इसलिए गलत होगा क्योंकि तैर की जो इसमें सिफत लाए हैं वो कसीर मुअन्नस लेकर आए हैं, हालांकि ये नहीं आएगी क्योंकि मुज़क्कर है वो।
जी जी
और तरह कसीरात में भी यही है और तुयूरन नहीं आएगा क्योंकि क्योंकि यहाँ पे तो अ, अ, वो आएगा ना, दम्मा आएगा, इसकी कोई वजह नजर नहीं आती हमें।
ठीक है। हम्म हम्म नहीं नहीं, बिल्कुल वजह है। बेगा बिला वजह के arabic जबान में कोई भी इबारत एक लफ्ज और एक अलिफ लाम, एक जबर, एक जेर, एक पेश नहीं दिया जाता है।
सर सर तुयु तुयूरन यहाँ पर क्यों लाएंगे?
जी जी, बाकी लोग भी खामोश रहें, बाकी लोग खामोश रहें।
मौसूफ सिफत मिलगी सर।
अभी आयशा हम आपसे भी पूछेंगे, पहले जो है फायजा अपनी बात मुकम्मल कर लें क्योंकि हमें इसमें सब समझना है, मुझे कुछ नहीं पढ़ाना है, आप लोगों से मुझे जानना है कि कहाँ पे जो है गलती हो रही है। ठीक है जी जी फायजा बात मुकम्मल कीजिए आप।
सर ये सर मैंने ये बोला ना ऑप्शन नंबर टू सही है और हम्म बाकी के सारे में दो में तो मुअन्नस की गलती है, तीनों में मुअन्नस की ही गलती है और चौथे में जो तुयूरन है अ, उसकी क्या वजह हो सकती है?
ठीक है। हम्म हम्म
ये तो ये सही नहीं है ना।
ओके, ऐसे आपको वजह पता नहीं है लेकिन इसकी वजह है। ठीक है जासमीना, आप आप बताइए इसके बाद आप क्या कहना चाह रहे हैं। आपने हैंड रेज कर रखा है जी, आप ही इसी को एक्सप्लेन कीजिए।
सर यहाँ पर जो फर्स्ट अलिफ ऑप्शन है, मेरे राय है कि अलिफ ऑप्शन सही है, क्योंकि जो अशजार है वो तो जमा है और कोई गैर ज़बील उकूल का जो जमा होता है तो उसका जो आ, क्या उसके बाद जो जो आता है वो वाहिद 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 मुअन्नस होती है, तो इसीलिए ये सही है।
हम्म हम्म ठीक है ठीक है, बहुत अच्छा बहुत अच्छा, बताइए बताइए, बहुत अच्छा बहुत अच्छा। जी जी हम्म हम्म
और उसके बाद जो सब है मतलब दूसरा जो है वो कसीरुन है, मतलब मुअन्नस नहीं है। और कसीरात जो
ठीक है ठीक है जी, आपकी आवाज कट गई। चलिए आयशा, आप इसको, इस सवाल को मुकम्मल कीजिए। असल में जासमीना आपकी आवाज कट गई। जी आयशा, आप शुरू कीजिए।
सर मुझे भी ये ऑप्शन नंबर फर्स्ट लग रहा है क्योंकि ये गैर ज़विल अकुल है, इसके लिए वाहिद मुअन्नस भी आती है और ये मुब्तदा खबर की यहाँ पे तरकीब बन रही है, इस वजह से मरफू है शायद।
जी जी ओके ओके, मतलब आयशा आप ये कहना चाह रही हैं कि आप ये पहला सही है, आपका ये कहना है।
जी सर।
जी जी, अब ये बताइए कि यहाँ पे कसीरात जो आया है ये क्यों गलत है? ये तो आपने बता दिया कि ये मुअन्नस है, ये मुज़क्कर है, इसलिए ये गलत है। ये बताइए कसीरात ये क्यों गलत है?
सर ये कसीरात कसीरतुन से कसीरात हैं शायद मुअन्नस के लिए।
ठीक है ठीक है, तो आपने ये कहा कि ये वाला सही इसलिए है कि ये मुअन्नस है तो ये भी मुअन्नस आना चाहिए, तो ये भी तो मुअन्नस है और ये भी मुअन्नस है, तो ये क्यों गलत है ये?
सर बट तो मुअन्नस वाहिद होगा ना, वाहिद मुअन्नस,
वो वाहिद मुअन्नस है सर वहाँ पे।
जी जी, तो ये तो जमा है ना, ये जमा है तो ये वाहिद क्यों आएगा, जमा क्यों नहीं आएगा?
सर ये गैर ज़विल अकुल हैं तो इसके
तो ये जायज।
ओके ओके, ठीक है ठीक है ठीक है, गुड गुड, ठीक है, ये पॉइंट आपका सही है।
लिए ये गर्दा है कि
ये बताइए कि ये गलत क्यों है? एक सेकेंड रईस, एक सेकेंड, आपके पास भी आएंगे।
सर ये मुझे लग रहा है कि सर ये मुब्तदा खबर की तरकीब बन रही है यहाँ पे, मौसूफ सिफत से मिलकर शायद मुब्तदा है और फ़ौक़ल अशजार सर ये खबर है क्या इसकी
जी जी, ओके, आप मुझसे मत पूछिए, आप बताइए कि आप क्या, आपको क्या लग रहा है, मैं आखिर में बताऊंगा आपको।
या फौक? सर ये यहाँ पे मुझे लग रहा है ये मौसूफ सिफत से मिलकर मुब्तदा या खबर बन रही है फ़ौक़ल अशजार की, तो इस वजह से मरफू ही आएगा।
ओके ओके ठीक है, चलिए एक और से पूछ लेते हैं फिर आगे हम चलेंगे। जाहिद आप बताइए, फिर हम इसको जो है एक्सप्लेन करेंगे।
जी सर, यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन जो है वो सही है।
ठीक है, क्यों सही है?
क्योंकि फौकुल अशजार ये मुब्तदा है और तुयूरुन कसीर।
ये फौकुल अशजार लिखेंगे या फौकल अशजार पढ़ेंगे?
फौकल अशजारी
ओके, फौकल अशजार पढ़ेंगे। ये क्या बन रहा है?
ये मुब्तदा और तुयूरुन कसीरतुन ये खबर है।
ओके, और
यहाँ पे वाहिद मुअन्नस इसलिए है क्योंकि तुयूरुन जो है वो गैर ज़मीर उकूल है और उसके लिए अगर मौसूफ अगर जिसका अकल अगर ना हो तो उसके लिए सिफत जो है वो वाहिद मुअन्नस लाई जाती है।
ओके हम्म ठीक है, हम्म हम्म ओके, गुड गुड गुड। चलिए, लेकिन ये बताइए कि ये वाला क्यों गलत है?
इस फौकल अशजारी तुयूरन कसीरतन, फौकल अशजारी ये जो है मुब्तदा है और मुब्तदा जैसे होना चाहिए खबर को भी वैसा ही होना चाहिए।
हम्म ठीक है, हम्म हम्म तो ये कैसा है?
ये पहले क्योंकि फौकल अशजारी ये रफा में है
ये कैसा है? हम्म
लेकिन तुयूरन कसीरतन ये नसब में है।
तो क्या आ, खबर कभी मंसूब होती है?
जी अगर आमिल अगर दाखिल हो तो होगी, जैसे कि इन्ना।
हम्म चलिए, ओके ओके, चलिए,
यहाँ पे क्योंकि कोई आमिल नहीं है।
हम्म ओके ठीक है। चलिए, चार लोगों ने बताया, आ, सभी ने सही बताया, लेकिन जो है सही आंसर तक पहुंचते हुए भी जो है तमाम लोग में थोड़ी थोड़ी सी मिस्टेक है, वो मैं अब सही करता हूँ। ठीक है, देखिए, फौकल अशजारी तुयूरुन कसीरतुन, ये वाला सही है। ठीक है, ये वाला सही है। जिन लोगों ने बताया कि ये सही है बिल्कुल सही है, लेकिन अगर जिन लोगों ने ये बताया कि ये मुब्तदा है तो ये चीज गलत है। आपको पता है कि जब ज़र्फ होता है तो वो खबरें मुकद्दम बन जाता है। ठीक है, तो तुयूरुन कसीरा जो है ये असल में मुब्तदा है, ये खबर है, खबरें मुकद्दम है। ठीक है, और ये सवाल आपका UGC-NET में पिछले बार आया था, इंदी अकलामुन या कुछ ऐसे पूछा गया था, ये इंदी सैयारतुन, और वहां कहा गया था कि इसमें से ये बताइए कि मुब्तदा खबर कौन बन रहा है।
जी जी
तो ऐसे ही जुमले होते हैं ज़र्फ वाले। मैं ज़रूर जो है कहीं पे आगे एक सवाल आ रहा है उस तरीके का, तो वहां पे मैं इकट्ठा करके बताऊंगा कि कौन कौन सी चीज़ें खबरें मुकद्दम बनती हैं। ठीक है, तो वहां पे उसको हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन मैं यहाँ मिसालें समझिए। ठीक है, ये असल में खबर है, ये मुब्तदा है। ठीक है, तो इसलिए ये वाला सही है। मुब्तदा खबर जो है क्या होना चाहिए? मरफू होना चाहिए, मरफुआत में से आया है। ठीक है, तो तुयूरुन कसीरतुन इसीलिए है क्योंकि ये जो है मुब्तदा मुअख्खर है और मुब्तदा के लिए मरफू होना जरूरी है, तो तुयूरुन कसीरतुन है।
जी
तुयूरुन जो है ये जमा मुकस्सर है, जमा मुकस्सर गैर ज़वीउल उकूल है।
जी जी
कोई साहब हैं उनका माइक खुला है, प्लीज उसको बंद कर ले क्योंकि फिर वीडियो में दिक्कत होगी। ठीक है, फिर वीडियो में ना समझने में दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। जमा मुकस्सर है, गैर ज़वीउल उकूल है। जमा मुकस्सर गैर ज़वीउल उकूल की सिफत जो है हमेशा वाहिद मुअन्नस आती है, ठीक है, वाहिद मुअन्नस। इसी वजह से ये वाली इबारत जो है गलत हो गई, क्योंकि यहाँ पे उसकी सिफत जो है जमा मुअन्नस लेकर आए हैं। हाँ, यहाँ पे जो है अगर कहा जाता है कि बनातुन फौकल अशजारी बनातुन, तो क्या लेकर आते, कसीरात लेकर आते, ठीक है। उस टाइम जो है कसीरतुन नहीं लाते, कसीरात लाते। लेकिन यहाँ पे तुयूर है जो कि गैर ज़वीउल उकूल है, तो कसीरात नहीं ला सकते हैं, ठीक है। ये वाला इसलिए गलत हो गया जी। और एक सा एक जो है हमारे स्टूडेंट ने बताया कि ये वाला सही है, तो ये सही नहीं है, क्योंकि ये जमा मुकस्सर है, ये वाहिद नहीं है। तुयूर जो है मुज़क्कर नहीं है। मुज़क्कर होने के लिए ज़रूरी नहीं है कि अगर ता ना हो तो उसको हम मुज़क्कर मान लेंगे ऐसे ही, बल्कि उसके बाद ता ना होने के बाद दो चीज़ें और देखनी पड़ती हैं। एक चीज़ ये कि वाहिद मुअन्नस का, का नाम या तो नहीं है, या जो है सिमा के एतबार से अरबों ने उसको मुअन्नस तो इस्तेमाल नहीं किया है, या जो है वो जमा तो नहीं है, जमा मुकस्सर तो नहीं है, ठीक है। ये तीन चीज़ें हम देखने के बाद ही उसकी सिफत को डिसाइड करते हैं। तो हमने यहाँ पे देखा कि ये क्या है, ये जो है क्या कहते हैं हमारा जो है जमा है, गैर ज़वीउल उकूल है, जमा मुकस्सर है, तो इसकी सिफत आनी चाहिए थी ता के साथ, ठीक है। और यहाँ पे इसलिए गलत है कि तुयूरन कसीरतन, मुब्तदा जो है हमेशा मरफू होता है, ठीक है। ये इन्ना और अन्ना आमिल नहीं है, बल्कि इन्ना और अन्ना ये सब जो है एक खास अलग बहस है नहो के अंदर कि इन्ना इस्तेमाल होगा तो जो है इसके मुब्तदा मुब्तदा का नाम जो हो जाता है इस्म हो जाता है और खबर का नाम खबर रहता है। वो मुब्तदा खबर के नाम से नहीं जानते हैं उसको, शिबह जुमला हो जाता है, दूसरे उसके नाम होते हैं, तो उस तरीके से नहीं कहेंगे कि यहाँ पे कोई आमिल नहीं है इसलिए जो है तुयूरन कसीरतन नहीं होगा, ठीक है। बल्कि ये कहेंगे कि ये मुब्तदा मुअख्खर बन रहा है और मुब्तदा मुअख्खर जो है हमेशा क्या होता है मरफुआत में से है, तो इस वजह से इसको जो है हम तुयूरन कसीरतन नहीं पढ़ सकते हैं। बहुत सारे लोग हैं, मैंने अगर कोई गलत बात कही हो, क्योंकि मैं नौ में जो हो सकता है कि बताने में कहीं गलती हो गई हो, तो मुझे सही भी कर सकते हैं। यहाँ पे जितने भी लोग हैं बिल्कुल फील्ड खुला हुआ है, ठीक है। यहाँ पे सईद सर हो अगर तो वो भी साथ दें मुझे, कभी भी अगर कोई ऐसी गलती हो जाए मेरे को बोलने में तो वो भी बता सकते हैं, ठीक है। ये बात समझ में आई या नहीं आई पहले ये बताइए सभी लोगों को, कोई कंफ्यूजन इस सवाल के अंदर?
जी समझ में सही सर जी,
नो।
चलिए तो ये सवाल हमारा, चलिए चलिए ये सवाल हमारा क्लियर हो गया।
सही सर।
अब नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते।
अस्सलाम वालेकुम।
जी वालेकुम अस्सलाम, आप आ गए हैं? चलिए चलिए ठीक है, आप हमारे साथ रहे बस, जहां भी गलती हो कोई मिस्टेक हो।
जी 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 ये ये फ़ौक़ल अशजार तुयूरुन कसीरात जो है, और ये भी सही हो सकता है, लेकिन यहाँ पे कसीरातिन कर दिया, इसीलिए कसीरातुन होता तो सही हो जाता।
हाँ, कसीरातुन होना चाहिए। अगर जो है बाज कवायद जो है बाज नहवीन जो है जो है जमा मुकस्सर के लिए जमा भी लेकर आते हैं, लेकिन वो जो है शाज इस्तेमाल है, वो इस्तेमाल आम इस्तेमाल नहीं है। जी सही सर, यही कह यही बात है।
जी, दोनों तरह इस्तेमाल हो सकते हैं, लेकिन यहाँ कसीरातिन है इसलिए फ़र्क हो गया।
कसीरात कैसे आएगी सर?
जी फखरुज़्ज़मा, मतलब जी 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 फखरुज़्ज़मा, मैं ये कहना चाह रहा हूँ जी, आपकी बात मुझे बिल्कुल समझ नहीं आती है, कभी भी आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आती है। आप प्लीज़ जो है उस पे उस
अगर जगह कसीरात
सर उसकी आवाज़ आ ही नहीं रही है बिल्कुल।
आप चैट में लिखते हैं फखरुज़्ज़मा, आपकी आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही है।
जी।
जी जी, आप चैट में लिखते हैं, मैं आपका चैट पढ़ूंगा। सईद सर ने मुझे तसहीह की है कि सईद सर कह रहे हैं कि नहवीन जो है कसी क्या कहते हैं जमा मुकस्सर के लिए कसी जो है जमा का सेगा लाते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे इस वाले को इस वजह से भी गलत मान सकते हैं। इसकी दूसरी तौजीह ये हो सकती है कि इन्होंने कसीरातिन इस्तेमाल किया है हालत नस्बी या जर्री के सूरत में, जबकि हालत रफ़ी में होना चाहिए। अगर कसीरातुन होता तो जो है एक कौल के मुताबिक उसको सही मान सकते थे, लेकिन फिर भी यहाँ पे कसीरातिन इन्होंने यूज किया है तो इस वजह से भी ये गलत है। ठीक है, समझ में आ गया?
जी सर।
चलिए, तो ये एक नई चीज है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अय्यन अल-जुमला अस्सहीहा मिम्मा यली, नज़िफ यदैका जय्यिदन क़ब्लुल अक्ली व बादहू, नज़िफ यदैका जय्यिदन क़ब्लल अक्ली व बादहू, नज़िफ यदाका जय्यिदन क़ब्लल अक्ली व बादहू, नज़िफ यदैका जय्यिदन क़ब्लल अक्ली व बादहू। जी, अब हदीकुल, आप आप मुझे ये बताइए इसको, ठीक है? आपका नाम सबसे ऊपर दिख रहा मुझे। जी हदीकुल, एक बात सुन लीजिए, इस क्लास में रहें तो बोलें तो ही फायदा है इस क्लास में रहने का, वरना क्लास सुनने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है? हदीकुल जी, सैफुल्लाह आप हैं?
जी है।
जी जी, अब बताइए इसमें से तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा कौन सही है और जो गलत है तो गलत क्यों है, ये बताइए।
मुझे लगता है कि यदई का जय्यिदतन ये सही होगा क्योंकि वो यदई का मुअन्नस है इसलिए।
मतलब नंबर बताइए, अलिफ बा जीम दाल, दो दो नंबर आप कहना चाह रहे हैं कि सही है, ठीक है, ओके।
बा बा होगा। जी जी।
पहला वाला गलत क्यों है?
जी सर।
क्योंकि वो यदई का जो मुअन्नस है इस हिसाब से वो जय्यदतन होना चाहिए था इसलिए, और वो हालत जर्री भी, भी है इसलिए भी वो नहीं होगा।
ओके, तीसरा क्यों गलत है?
सर वो एक ही हिसाब से मुअन्नस है इसलिए मुझे लगता है।
ओके ठीक है ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं कौन बता सकता है अब इसके बाद। जी मीनारा, आप बताइए। राबी अमीरहा, अगर आपको आवाज नहीं आ रही तो आप दोबारा से ज्वाइन हो जाएं। मीनारा,
जी।
ऐस, ऐसे आपकी आवाज भी गड़बड़ है। जी जनफर कुरैशी, आप बताइए। काहे?
सर मेरी आवाज नहीं जा रही अभी, साफ नहीं।
जी आ रही है, बताइए।
जी मेरी आवाज जा रही?
जी जी आ रही है, बताइए, फरमाइए।
ओ दाल बाद दाल।
दाल वाला सही होगा। ओके ठीक है ठीक है, आ गई, आप समझ में आ गई मुझे बात। जी अशफाक, आप बताइए, आप ये इसकी तस्हीह कीजिए इस सवाल को।
जी जी।
जी अशफाक।
जी हमारे हिसाब से ये बा वाला सही है, इसलिए कि जी जय्यदतन ये यद की हो जाएगा तानीस है, इस वजह से यद से, तो सर हमारे हिसाब से लग रहा है यही सही है।
ओ बा वाला सही। हाँ हाँ ओके चलिए, और ठीक है, आप अब किसे एक किससे पूछूं, चलिए इसको देखते हैं। ठीक है, तो पहला क्या है, पहला पहला जो ऑप्शन है नज़िफ यदैका जय्यिदिन क़ब्ल क़ब्लुल अक्ली व बादहू। ठीक है, तो एक कायदा आप लोग याद रखिए, ठीक है, जो कि मेरे वालिद साहब ने बताया था कि हमें हालत जर्री में है कि नहीं लफ्ज, इसको जानना सबसे ज्यादा आसान है नस्बी और फतही के मुकाबले में। हालत जर्री में जो है बिल उमूम सिर्फ दो ही हालतें बनती हैं जर, किसी लफ्ज को जर देने की, या तो वो मुज़ाफ इलैह हो या तो वो उससे पहले हर्फे जर आ रहा हो। आम यही कायदा है, आम यही चीज है, इसके अलावा जो है आता होगा, लेकिन जो है आम तौर पर यही दो सूरतें बनती हैं। तो यहाँ पे या तो किसी सिफत मौसूफ जर का जो है सिफत हो तो इसको भी कह सकते हैं एक तरीके से, ठीक है, लेकिन यहाँ पे ऐसी कोई चीज नहीं दिख रही है जो कि यहाँ पे ना इसका जो है मौसूफ कोई ऐसा है जो हालत जर में हो तो उसकी ये सिफत बन रही हो तो इसे मजरूर किया जाए, ना ही इससे पहले कोई आमिल है और हर्फ जर आमिल है, ना ही इससे पहले कोई मुजाफ है जिसकी ये मुजाफ इलैह बन रहा हो, तो इसको जो है इसको जो है हालत जर्री में नहीं ला सकते हैं। ठीक है, तो एक गलती इसकी ये हो गई। दूसरी गलती ये हो गई कि कबला बादा जो भी है इसका जब मुज़ाफ इलैह महज़ूफ होता है, जब इसका मुज़ाफ़ इलैह महज़ूफ होता है तो उस वक्त ये जो है हालत रफ़ी में होता है, ठीक है। लेकिन इसका मुज़ाफ़ इलैह वाज़ेह है, ठीक है, है कि नहीं वाज़ेह? अक्ल जो है मुज़ाफ़ इलैह वाज़ेह है, तो इसको हालत रफ़ी में नहीं रख सकते हैं। और हालत रफ़ी में जो है ज़र्फ़ है और इससे पहले कोई आमिल नहीं है, ज़र्फ़ से पहले कोई आमिल ना हो तो वो हमेशा मंसूब होता है, ठीक है। ज़र्फ़ जानते हैं कि ज़र्फ़ जो होता है वो हमेशा मंसूब होता है, इल्ला ये कि उस पर कोई आमिल दाखिल हो जाए। तो इससे पहले कोई आमिल नहीं है तो ये क़ब्ला होना चाहिए, क़ब्लो नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो है इसका मुज़ाफ़ इलैह ज़ाहिर हो गया है, तो ये ला महाला जो है मंसूब होगा अगर इस पर आमिल नहीं होगा। ये दो पॉइंट समझ में आए आप लोगों को?
जी जी समझ में आ गई।
जी सर।
चलिए इसको अभी रखते हैं, ये वाला देखते हैं पहले, ठीक है। नज़िफ यदा का जय्यदन क़ब्ल अल अक्ली व बादहू। नज़िफ यहाँ पे जो है फ़ेल अम्र है और फ़ेल अम्र के अंदर जो है फ़ाइल जो है मुस्ततिर होता है अंत की ज़मीर, तो ये फ़ेल फ़ाइल हो गया। यदा का जो है ये मफ़ऊल बिही बन रहा है और मफ़ऊल बिही के लिए ज़रूरी है अगर मुसन्ना हो, मफ़ऊल बिही मुसन्ना हो तो उसके हालत नस्बी का एराब हम किससे देते हैं?
या से सर।
या के ज़रिए देते हैं। और यहाँ पे जी जी यहाँ पे अलिफ है, यानी जो है हालत रफ़ी का एराब ये दिया जा रहा है, इस वजह से ये गलत है, ठीक है।
या जी
जय्यदन बिल्कुल सही है, क़ब्ल अल अक्ली व बादहू भी सही है। नज़िफ यदैका जय्यदन क़ब्ल अल अक्ली व बादहू, मेरे मान मेरे हिसाब से ये वाला सही है, ठीक है। अभी सही सर इसकी तायीद भी करेंगे, अगर गलती होगी तो बताएंगे भी, पहले मैं इसकी तशरीह कर दूं, ठीक है।
सही।
कि नज़िफ है फेल और फाइल हो गया, यदई का मफूल भी हो गया। जय्यदन, जय्यदन जो होता है हमेशा जो फेल होता है उसके मस्दर महज़ूफ की सिफत बनता है, ठीक है। जय्यदन जो है, जो फेल है उससे पहले उसके मस्दर महज़ूफ की सिफत बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे मस्दर क्या, यहाँ पे क्या मस्दर महज़ूफ होगा ये बताइए।
तंज़ीफ़न जय्यिदन।
जी, तंजीफन जय्यदन, तो तंजीफ मौसूफ हो गया, जय्यदन सिफत हो गया।
जी
क़ब्ल अल अक्ली यहाँ पे फतहा भी आपको दिख रहा है, मुज़ाफ़ है, जर भी दिख रहा है, वह बादहू, ठीक है। ये क्यों नहीं हो सकता है? क्योंकि जो है एक तो ये मुज़क्कर है, तंजीफन मुज़क्कर यहाँ पे जो है महज़ूफ है, उसकी सिफत जो है मुज़क्कर आनी चाहिए। अगर कोई ये कह सकता है कि जो है हमारा मसदर जो होता है ये मुज़क्कर मुअन्नस दोनों होता है, तो इसकी सिफत मुअन्नस भी ला सकते हैं। तो इसका एक रूल मतलब जो है मेरा मे, मैंने जो बना रखा है, मैंने जो समझा है किताबों से पढ़ के, कि arabic ज़बान के अंदर कभी भी कोई लफ्ज़ जिसका मुज़क्कर इस्तेमाल होता हो उसका मुअन्नस हम नहीं लाते हैं।
ठीक है, जिसका मुज़क्कर इस्तेमाल होता हो उसका मुअन्नस हम नहीं लाते हैं।
जी
कलीलन अगर काम चल रहा है तो कभी भी कलीलतन नहीं लेकर आएंगे।
जी
तायरन से काम चल रहा है तो तायरतन नहीं लेकर आएंगे, ठीक है। कोई भी लफ्ज जिसका मुज़क्कर इस्तेमाल होता हो arabic ज़बान में तो उसका मुअन्नस हम नहीं लेकर आते हैं। एक तो वजह यह हो गई, दूसरी वजह यह हो गई कि ये मसदर महज़ूफ की सिफत है तो मसदर मुज़क्कर इस्तेमाल होता है आमतौर पर। हाँ, बाज़ जगहों पे उसको मुअन्नस मान लेते हैं, लेकिन आमतौर पर मुज़क्कर इस्तेमाल होता है, इसलिए इसकी सिफत मुज़क्कर आनी चाहिए। जी सही सर, इसमें कुछ ऐड करेंगे कोई बात जो बताएं आप, अगर मेरे में कोई गलती हो तो वो भी सही है।
जी ये सही है। जी
चलिए, और कोई मतलब स्टूडेंट में से कोई किसी को कोई इश्काल?
जी जी मैं मेरे को भी ये समझ में आया सर कि अगर जय्यिद कभी सिफत की हालत में हो तो फिर मौसूफ के एतबार से, फिर अगर मौसूफ सिफत होकर अगर इबारत में आए तो उस वक्त फिर तज़कीर तानीस के एतबार होती, जय्यिद या जय्यिदा।
हम्म Okay good good. और किसी को कोई इश्काल?
जैसे मेरे पास बहुत सारी उम्दा किताब है, जैसे
हम्म
सर ऐसा नहीं होगा इंदी किताब कुतुब जय्यिदतुन या इंदी खैलुन की जमा से खुयूल
बिल्कुल बिल्कुल, खुयूल, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। कसीर हो गया, कलील हो गया, जय्यद हो गया, तय्यब हो गया, ये सब जो अल्फाज जो है मुज़क्कर इस्तेमाल होते हैं, इल्ला ये कि उसके मुअन्नस जो है मौसूफ हो तो ही मुअन्नस लेकर आएंगे, ठीक है।
खुयूलुन जय्यिदतुन। जी जी
चलिए, और किसी को कोई इश्काल?
जी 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 जी
चलिए, किसी को कोई इश्काल नहीं है, उम्मीद है सबको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं। तो सवाल तकरीबन सेम है, थोड़ा सा बस इबारत पलटी हुई है। अय्यन अल जुमला सहीहा, सिबगतुल्लाह आप इसको बताइए, ये वाला मैं पढ़ने में टाइम नहीं जाया करता हूँ। सिबगतुल्लाह
Yes sir.
जी जी बताइए।
यस सर, जीम सही है। नज़फ़त फातिमा यदैहा जय्यदन क़ब्ल अल-अक्ल व बाद।
हाँ ओके गुड। और पहला गलत क्यों है?
सर जय्यदतन आ गया इसमें,
बिल्कुल। दूसरा गलत क्यों है?
और दूसरा यदाहा यदैहा चाहिए,
गुड गुड। और ती, तीसरा सही है।
नज़फ़ती ऐसे लिखा वो इसकी वजह से।
जी सर
चौथा जो है नज़फ्ती लिखा हुआ है।
जी
तज़फ्ती का मतलब हो गया कि जो है यहाँ पे जो है इसके अंदर अंत की अंते की ज़मीर जो है पोशीदा हो गई, तो फिर, फिर फातिमा तो नहीं आ सकता है, ठीक है ना। अगर हाँ बाज जगहों पे एक यहाँ पे बता दूं, बाज जगहों पे जब फाइल पे अलिफ लाम लगा हुआ हो तो वाहिद मुअन्नस गायब का जो सेगा होता है उसके जो है जज़म को जो है कसरे से बदल देते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे होता कि अल बिंतु, तो नज़फ़तिल बिंतु जो है वहां लिख सकते हैं, ठीक है। यही कायदा है, सही सर?
जी
चलिए
जी जी।
जी जब लिखा हिजरू का बिल कसरा।
हाँ, तो लेकिन हाँ यहाँ पे लेकिन क्या है, यहाँ पे फातिमा नाम है तो यहाँ पे ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है, इसीलिए ये वाला सही है।
जी सर।
ये सवाल में किसी को कोई दिक्कत? नेक्स्ट चलें।
नहीं सर, चलिए।
जी फखरुज़्ज़मा माशाअल्लाह बड़ी तेजी से समझ रहे हैं। चलते हैं आगे नेक्स्ट सवाल की तरफ। अय्यन अल-जुमला सहीहा मिम्मा यली हाज़िहि अस्साअतु तज़ीदु समनुहा अन अल्फ रुबियतिन हाज़िहि अस्साअतु यज़ीदु समनुहा अन अल्फ रुबियतिन हाज़िहि अस्साअतु यज़ीदु समनुहु अन अल्फ रुबियतिन हाज़िहि अस्साअतु तज़ीदु समनुहु अन अल्फ रुबियतिन। तो यहाँ पे मैं अगर पूछना चाहूँ, किससे मैं पूछता हूँ, मिरहा आप बताइए, राबिया मिरहा, राबिया अमीन आप बताइए। ऐसे कैसे काम चलेगा? अगर मैं नाम ले रहा हूं तो आपको फौरन आना चाहिए। शाहिद रजा आप बताइए, या तो फिर मैं ऐसे बोलता चला जाऊं फिर उससे कोई फायदा नहीं होगा आप लोगों का।
जी सर।
जी जी आप बताइए इस सवाल को।
ये फर्स्ट मेरे एतबार से जो है फर्स्ट जो सही होना चाहिए,
ठीक है, ओके, फर्स्ट सही होना चाहिए। सेकंड गलत क्यों है ये बताइए। सही होना इंपॉर्टेंट नहीं है, गलत क्यों है ये बताइए।
क्योंकि यजीदो है वाला और समनुहा हा की ज़मीर जो है जो वो सही नहीं है, मतलब फेल के एतबार से ज़मीन नहीं है।
हम्म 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 हम्म
जी।
ओके, ती, तीसरा क्यों गलत है?
और यजीदो चूँकि ये सात के एतबार से हाज़ी सात हो ये मुब्तदा बनेगा और ये यजीदो समन ये पूरा मिलाकर जो है उसकी खबर बनेगी, तो उसके मुब्तदा के एतबार से खबर होना चाहिए।
हम्म
तो यहाँ पे यजीदो जो है ये मुज़क्कर फ़ेल इस्तेमाल हुआ है और उस भी उसी के एतबार से, इस एतबार से सही नहीं होगा।
हम्म हम्म ओके, चौथा क्यों सही नहीं है?
चूँकि तज़ीदों के एतबार से समनहू जो है हा ज़मीर जो है वो इस्तेमाल नहीं किया गया।
ओके जी, रईस हैं यहाँ पे? जी रईस आप बताइए, आप आइए।
जी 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 सर।
जी जी आप इस सवाल को एक्सप्लेन कीजिए।
सर आ, ये अलिफ वाला सही होगा सर।
ठीक है, क्यों बा वाला क्यों सही नहीं है?
आ, सर यहाँ पर जो यजीद जो लेकर के आए हैं हम, ये आ, गलत लेकर के आए, ये मुज़क्कर का सीगा हम लेकर के आ गए, बल्कि हमें मुअन्नस का लेकर के आना चाहिए था।
हम्म ठीक है,
और नीचे आएंगे तो हम यहाँ समनुहु की जो हु ज़मीर है जिसकी तरफ लौट रही है वो गलत, ये मुअन्नस की तरफ लौटनी चाहिए थी, तो मुअन्नस वाली ज़मीर लेकर आनी चाहिए थी अस्सलाम वालेकुम।
ठीक है,
और नीचे आएंगे तो वह सेम गलती है सर।
ओके। फायजा आप आइए।
सर ऑप्शन नंबर बार ठीक होगा, इसलिए क्योंकि साआ जो है वो मुअन्नस है, तो हा की जो ज़मीर आ रही है वो मुअन्नस आ रही है, ठीक है, और समन मुज़क्कर है इसलिए यजीद जो है वो सही है।
जी बिल्कुल सही।
गुड गुड। अब थोड़ी देर आप लोग खामोश रहें, थोड़ी देर मैं एक्सप्लेन कर
हम्म।
गुड, बिल्कुल सही सर।
दूं ताकि जो जी जी थोड़ी देर आप लोग खामोश रहें ताकि मैं इसको एक्सप्लेन कर दूं ना, ताकि आवाज़ साफ पहुंचे आप लोगों के तक। देखिए पहली मिसाल जो है, हाज़िही साअतु तज़ीदु समनुहा अन अल्फ रुपयतिन। हाज़िही सा सब सेम है। ऐसे सवाल में हमें सबसे पहले क्या फोकस करना होता है कि देखें कि कहाँ पे जो है चारों ऑप्शन में गलती दिख रही है, यानी फिर हमें आगे पीछे ज्यादा फोकस नहीं करना है, हम उसी पे जो है टारगेट करेंगे। ठीक है, हाज़िही साअतु सबका सेम है, अन अल्फ रुपयतिन सबका सेम है, यानी मसला किसमें है, तज़ीदु समनुहा होगा या यज़ीदु समनुहा होगा, यज़ीदु समनुहु या तज़ीदु समनुहु। तो यहाँ पे अब हम क्या है, तज़ीदु समनुहा है, तो हमें यहाँ देखना है कि तज़ीदो का फाइल क्या है। तज़ीदो का फाइल जब देख रहे हैं तो ये हिया की ज़मीर नहीं है फाइल, क्योंकि आगे वाला जो इस्म है वो मरफू है। ठीक है, फेल के बाद जब इस्म मरफू आता है तो आमतौर पर वही फाइल होता है। तो हम देख रहे हैं कि समनु जो है ये तो मुज़क्कर है, तो तज़ीदो कैसे आएगा, बिल्कुल भी नहीं आएगा, क्योंकि जब ये फाइल बन रहा है, जो इस फाइल है वो मुज़क्कर है तो फेल भी मुज़क्कर आना चाहिए। तो लिहाजा यहाँ पे एक गलती हो गई, इस वजह से ये जो है कट जाएगा। रही बात हा ज़मीर की, तो ये बिल्कुल सही है क्योंकि ये किसकी तरफ लौट रही है, इसका मर्जा क्या है, साआ है। ठीक है, क्योंकि इसी की कीमत के बारे में तो बात कर रहे हैं, किसकी कीमत, घड़ी की कीमत से क्या है, ज्यादा है, तो जो है हा की जमीन सा की तरफ लौट रही, ये तो राइट है, लेकिन यहाँ पे मसला जो है गड़बड़ हो गया। ठीक है, दूसरी मिसाल में आते हैं तो ये तो सेम है, यजीदु समन हुआ, तो देख रहे हैं समनु जो है ये फाइल है, यजीदु फेल है, ये भी मुज़क्कर ये भी मुज़क्कर, तो यहाँ पे मामला डन। लेकिन हा ज़मीर ये देख रहे हैं सा की तरफ लौट रही है, तो ये भी डन, ये वाला जुमला सही। क्यों सही? क्योंकि इसके अंदर फेल फाइल मुज़क्कर मुअन्नस होने में, ज़मीर अपने मर्जा की तरफ लौटने के हिसाब से, और बाकी जो है तमाम चीजें जो है बिल्कुल भी सही, इस्मुल इशारा मुशारुन इलैह अपने मुअन्नस मुअन्नस होने में सारी चीजें बिल्कुल सही है, इसलिए ये वाला जुमला सही है, इसमें कोई भी गलती नहीं दिख रही है। तीसरे मिसाल में आते हैं यजीदु समनुहु। चलिए यजीदु बिल्कुल ठीक है समन के एतबार से, लेकिन जब इस ज़मीर की तरफ देख रहे हैं तो हम देख रहे हैं कि इससे पहले जो मर्जा है इसका कोई भी मुज़क्कर चीज नहीं दिख रही है, तो ला महाला ये किसकी तरफ लौट रही है, सा की तरफ लौट रही है, और सा क्या है, मुअन्नस है, तो हा की ज़मीर होनी चाहिए ना कि हु की ज़मीर। ठीक है, और यही मसला जो है चौथे वाले में जो है थोड़ा सा बदल दिया गया है कि ये ये तो गलती है ही है, ये वाली गलती भी हो गई जो पहले वाले मिसाल में थी, लिहाजा जो है इसमें जो है हमारा दो नंबर सही होगा ना कि एक नंबर। ठीक है, एक नंबर बिल्कुल सही नहीं होगा। क्यों नहीं सही होगा वो मैंने आप लोगों को बता दिया है। चलिए, किसी को इश्काल इस सवाल में?
नहीं सर, क्लियर है।
सर क्लियर।
जी जासमीना, आप कुछ कह रही हैं?
नहीं, वही बता रही हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्लियर है। अच्छा।
चलिए नेक्स्ट सवाल की तरफ देखते हैं। युअद्दु अव्वल नुहात अल-बसरियीन बिल माना अद-दकीक, यानी पहले जो है बसरी नहव निगार जो है किसको मानते हैं हम लोग, इन चार में से पूछा जा रहा है। इब्ने अबी इसहाक अल हज़रमी, ईसा बिन उमर अस-सक़फ़ी, अबू अम्र बिन अला, यूनुस बिन हबीब। तो अगर मैं देखूं तो चारों लोग जो है नहव के फील्ड में इन्होंने चारों चारों लोगों ने कुछ ना कुछ काम जरूर किया है। इसको हम दो मानों से जान सकते हैं, या तो हम इसमें से देख लें कि बसरी बसरी कौन है, तो बसरी जो है इसमें से दो तीन जो है बसरी हैं, ठीक है, तो हम उस नाहिये से नहीं पकड़ सकते हैं। दूसरा ये कि हम ये देखें कि जो है इसमें जो है क्या कहते हैं सबसे पहले किसकी वफात हुई है, उस हिसाब से हम जो है इसको जान सकते हैं, ठीक है। तो किसी को जो जवाब देगा कोई? चलिए, तो इसको मैंने जब तलाश किया तो इन जो है सभी लोगों की जो है जो डेट मिली मुझे, तो इब्ने अबी इसहाक अल हज़रमी और बाकी ये शौकी ज़ैफ ने भी इन्हीं का नाम लिखा है, वो एक हिसाब, वो एक अलग चीज़ है कि दलील है हमारे पास। शौकी ज़ैफ ने इब्ने अबी इसहाक हज़रमी को ही पहला जो है नहवी माना है। इनकी जो पैदाइश हुई है छह सौ पचास में, सात सौ पैंतीस में इनकी वफात हुई है, उनतीस हिजरी से एक सौ सत्रह हिजरी के अंदर। बाकी लोगों के ईसा बिन उमर सक़फ़ी सात सौ छियासठ में इनकी वफात हुई है, एक सौ उनचास हिजरी बनती है। अबू अम्र बिन अला जो है सात सौ सत्तर हिजरी में ईस्वी में यानी एक सौ चौवन हिजरी में वफात होती है। यूनुस बिन हबीब सात सौ अंठानवे ईस्वी यानी एक सौ बयासी हिजरी में वफात होती है। तो इस नाई से भी आप जान सकते हैं। इनकी जो है डेट जरूर याद रखिए कि अबू अम्र बिन अला जो है इनका नाम जो है बहुत ज्यादा आता है हमारे पेपरों में जो है, तो इनकी जो है डेट कम से कम याद रखें, ज्यादा हो सकता है कभी जो है किसी शख्सियत के साथ जो है डाल दें। तो छह सौ सतासी से लेकर सात सौ सत्तर ईस्वी, सत्तर हिजरी से लेकर एक सौ चौवन जो है हिजरी तक, यानी जो उमवी और जो है अब्बासी दोनों जबानों में इन्होंने जिंदगी गुजारी है। लेकिन इसका जवाब जो होगा इब्ने अबी इसहाक अल हज़रमी होगा, यानी जो है पहला वाला ऑप्शन जो है इसका जवाब है शौकी ज़ैफ के एतबार से, उन्होंने अपनी किताब में इनको जिक्र किया है।
जी, और ये सर दो नीचे वाले इनके शागिर्द है, यूनुस बिन हबीब और अबू अमर बिन अला।
जी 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 गुड। ये एक सवाल है मॉडर्नाइजेशन तर्जुमतुहा बिल अरबिया, तो इस सवाल को भी आप लोग कर सकते हैं। तो अगर जो है इसका जो है हमें जो है जहां तक बात रही वर्ड मीनिंग की, तो वर्ड मीनिंग में जो है एक बात याद रखें हमेशा, कुछ चीजें तो हम याद कर सकते हैं, और जो है अगर हम जो है पांच पांच वर्ड्स सात सात वर्ड्स भी रोज याद करें तो भी हमारी एक बहुत बड़ी तादाद जो हो जाएगी याद करने की। मेरे खुद वालिद मोहतरम और जो है प्रोफेसर हबीबुल्लाह खान जो है अपनी डायरी रखते हैं और रखते थे मेरे वालिद जो है, और जो है वो जो है नए वर्ड्स लिखा करते थे, ठीक है। तो जब एक बार आप लोग याद करने की जो है एक शुरू कर देंगे आप लोग याद करना, एक डायरी रखना जिसमें जो है कभी पेपर पढ़ रहे हैं, कुछ भी पढ़ रहे हैं, कोई नया वर्ड आपको मिल रहा है तो उसको जरूर जो है उसके अंदर जो है लिख लिया करें, और जो है उसके मीनिंग लिख लिया करें। अगर आप अरबी के स्टूडेंट हैं तो अरबी के, पर्शियन के स्टूडेंट हैं तो पर्शियन के, मतलब जिसके भी स्टूडेंट है उनके हिसाब से, ठीक है। तो आप जो है उससे क्या होगा कि एक बार आप लोग लिख लेंगे, लिखने से जो क्या होता है याद करने का फिफ्टी परसेंट काम हो जाता है, और बाकी कभी जो है दो चार बार आपने देख लिया तो जो है वो बाकी के फिफ्टी परसेंट काम हो जाएंगे, और अगर आपने इस्तेमाल कर लिया दो चार बार तो दो सौ परसेंट आपका याद हो जाएगा, ठीक है। तो जो है जरूर इसको जो है कुछ चीजें आप याद कर लें, कुछ चीजें जो है आप पढ़ते हुए जो है दोहरा लें, कुछ चीजें जो है आप कोई नोटबुक बना लें, कोई कॉपी बना लें, उसके अंदर लिखा करें, उससे याद हो जाएगा। जो है कुछ चीजें जो है हम सुनकर याद कर सकते हैं, लेकिन जो है वर्ड मीनिंग आपको याद करने ही पड़ेंगे। जो है ऐसा नहीं हो सकता है कि वर्ड मीनिंग याद नहीं कर सकते, बगैर किए जो है काम चल जाएगा, क्योंकि जो है वर्ड जो है रोज बरोज जो है हमेशा जो है इसमें बढ़ोतरी होती रहती है, नए नए वर्ड्स आते रहते हैं, तो याद करना बहुत जरूरी है। हाँ, एक बार याद करने की मश्क हो जाएगी तो दो दो बार पढ़ के भी याद होने लगेगा आपको, लेकिन शुरू में थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। तो इसका जवाब जो है अगर देखेंगे तो आपको असरना और तहदीस दोनों के मीनिंग जाते हैं, मॉडर्नाइजेशन के आते हैं, और जिस पेपर में ये आया हुआ था ये दोनों ऑप्शन माने गए थे। रही बात जो है तासीर और जो है असरियुन के, तो तासीर के मीनिंग जूस निकालने, जूसिंग के आते हैं, जूस निकालने के आते हैं, और बाज़ जगहों पे इसके भी जो है मॉडर्नाइजेशन के मीनिंग आते हैं, लेकिन इसका आम इस्तेमाल जो है जूस और जूसिंग के आता है। और असरियुन का जो माना होता है मॉडर्न और मॉडर्निस्टिक जो है इसका माना होता है। तो ये तो है दोबारा से भी पूछ सकते हैं, क्योंकि ये ऐसे वर्ड हैं जो कंफ्यूजिंग है, जो कंफ्यूजिंग वर्ड्स होते हैं वो दोबारा EXAM में आते रहते हैं। जैसा कि आप लोग पेपर देखेंगे तो कई बार आप लोगों को दिखेगा। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड रही, ये सब तराकीब हैं, ये नाम है, तो नाम जो है आपका तर्जुमा जो है कुछ और भी हो सकता है, इसके तर्जुमा हम कुछ और भी कर सकते हैं, लेकिन जो नाम बन गया तो जो नाम इस्तेमाल हो रहा है वही हमको जवाब में देना पड़ेगा। उसमें जो है तर्जुमे के नाहिए से कोई दूसरा ऑप्शन सही हो सकता है, लेकिन जो है वहां पे तर्जुमा के नाहिए से नहीं चलेगा, बल्कि जो है उसका स्पेशल नेम क्या है, उसका जो है यूज किस तरीके से होता है, उस ऑर्गेनाइजेशन का, उस जो है कम्युनिटी का जो है नाम क्या इस्तेमाल करते हैं अखबारात और जो है वो खुद लोग, वही हमें देना पड़ेगा, ठीक है। तो अलबंकुल आलमी लिन्नुकूद, अलबंकुल दुवली लिसिक्किन नुकूद, अलबंकुल आलमी लिहिफ्ज़िन नुकूद, कहीं ना कहीं ये जो है थोड़ा सा जो है ना बन सकता है, ठीक है, इसके लिए इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के लिए तर्जुमे के एतबार से, लेकिन ये यूज नहीं होता है, लिहाजा इस वाले को हम जवाब नहीं मान सकते। जवाब किसको मानना पड़ेगा? संदूक नकदी दुवली। तो इसको भी जो है आप लोग जो है इकट्ठा करके एक जगह पे याद कर सकते हैं, ठीक है। मैं कुछ चीजें इकट्ठा कर रहा हूं, मैं जरूर शेयर करूंगा इंशाअल्लाह, जो है अभी मुकम्मल नहीं हुई है, तो उससे भी आप लोग याद कर लीजिएगा, कुछ जो है खुद से भी कर सकते हैं।
वो जो है तासीर और तहदीस, ये दो माना था शायद।
जी
तासीर और तहदीस, ये दोनों का माना मॉडर्नाइजेशन माना था, जहाँ तक मुझे याद है, पता नहीं।
ओके, मैं दोबारा एक बार और देख लूंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं।
नहीं सर, आपने सर ये असल में तो ये जो है ना बा नंबर, इसके माने आते हैं मॉडर्नाइजेशन के, और तहदीस के माने आते हैं।
इन दोनों के माना आते हैं ना
जी जी जी,
हाँ
जी।
मॉडर्नाइजेशन
थे दोनों पहले।
को, कोई नहीं कोई नहीं जासमीना, मैं एक बार और चेक कर लूंगा जो भी कह रहे हैं।
मैंने देखा हुआ।
अगर कोई इसमें गलती होगी तो मैं दोबारा से आपको ग्रुप में मैं बता दूंगा, कोई दिक्कत। अभी जो मैंने देखा है उसके हिसाब से यही दोनों आता है, ठीक है। चलिए, are you looking for this book, इसका तर्जुमा कीजिए। तो इसका सही रईस आप बताइए,
जी सर।
इसमें हमें क्या देखना पड़ेगा? हमें ये देखना पड़ेगा कि लुकिंग फॉर जो है किस माने में यूज होता है। क्यों? क्योंकि जो है हाजल किताब और हल अंता ये तो सेम है, ठीक है। This book के लिए और are you के लिए तो सेम, हर चारों ऑप्शन में सेम है, लेकिन सिर्फ इख्तिलाफ तंजुरो इला होगा, तबहसु फी होगा, तबहसु अन होगा, तकरा मिन होगा इसमें। तो इसमें क्या करना होता है, इसमें भी वही है, आपको वर्ड जो है उसके सिले के साथ याद करना है, क्योंकि सिले की वजह से जो है माना बदल जाता है, ठीक है। तो जैसे अगर हम देखना चाहें तो नजरा इला, तंजुरो इला मतलब होता है लुक एट, ठीक है, ठीक है, लुक एट होता है जो कि यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है, यहाँ पे लुक एट होता है। करा अमीन के माना होता है read from any book, from this book, ठीक है। और जो है बहसफी माने होता है सर्च इन, लुक इन, फत्तशा युफत्तिशो के मीनिंग में आता है, तफ्तीश करने के मीनिंग में आता है। लेकिन लुक फॉर के लिए कौन सी मीनिंग आती है, बहस अन, इस वजह से ये वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। तो इसको क्या करना है, इसी तरह जो है बहुत सारी जो आप लोग पढ़ते हुए ये सब जो है आपके जो है जितना पढ़ा होगा आपने एम ए तक और जो आप साथ में पढ़ रहे होंगे अपने तैयारी के, वो सारी चीजें इसमें आपके लिए हेल्पफुल होंगी, ठीक है।
ठीक।
कलिमतु रियाजा मुश्तक़तुन मिन, ये बताइए कि जो है रियाजा जो है किससे मुश्तक है। तो जो है जो भी मसदर दिया जाता है तो मसदर के लिए अगर इससे इश्तिकाक को मालूम करना हो, रूट वर्ड को मालूम करना हो, तो उसका माजी मुज़ारे अगर आपको मालूम हो तो जो है उसका मसदर आपको निकाल सकते हैं।
फर्स्ट वाला सही।
इसके लिए भी कोई कायदा ऐसा नहीं बना है या मुझे नहीं मिला है कोई कायदा, अगर कोई किसी के पास होगा तो वो बता सकता है कि हम जो है कोई कायदा लागू करके इसके अंदर जो है हम कोई चीज़ निकाल लें, बल्कि हमें क्या करना होगा, इसमें भी जो हमारी वसात इल्मी जितनी है अरबी के ताल्लुक से, वो चीज़ हमारा फ़ायदा पहुंचाएगी, ठीक है। और अगर छोटा सा मतलब मैं वो बताऊं जो है लॉजिक बताऊं अगर ये सवाल का, तो आमतौर पर जितने भी चार पांच सवाल अभी तक मैंने तमाम पेपर्स में देखे हैं, ठीक है, तो उसमें जो है आमतौर पर जो है रवज़ा मतलब जो है वाओ उसका वो हो, क्या कहते हैं, ऐन कलमा हो लेकिन मसदर मसदर में वो या या, या से तब्दील हो जाता हो, वो वाले कलमे दिए गए हैं, जैसे इयादा दिया गया है, रियाजा दिया गया है, या इस तरह के कलिमात दिए गए हैं। तो अगर बाई चांस आप लोगों को पक्का याद ना हो तो ये वाला लॉजिक लगा के आप लोग निकाल सकते हैं। लेकिन मैं यही कहूँगा कि जब तक जितना ज़्यादा अच्छा यही होगा कि आपको याद हो, आपको इतनी जो है समझ पैदा हो जाए धीरे धीरे कि आप खुद से इसको बना सके कि इसका मसदर क्या होगा। ये सब जो है आपके पढ़ने के ऊपर है, मुताले के ऊपर है, इसका कोई कायदा नहीं है। लेकिन हाँ, छोटा सा कायदा या मैंने जो देखा है, ऑब्जर्व किया है, उसके एतबार से हम ये कह सकते हैं कि आमतौर पर जो है वो कलिमात इसमें दिए जा रहे हैं जिसका जो है ऐन कलमा तो वाव हो लेकिन जो है मसदर में वो या लगता हो, तो जिससे बच्चे कंफ्यूज होकर जो है रवाजा लगा दे, ठीक है, या रयाजा लगा दे, ठीक है। तो ठीक है, ये बात समझ सकते हैं। बाकी जो है इसका कोई कायदा किसी के पास हो तो बताए। जैसे इसका राजा यरूजो रौजन व रियाजतन व रियाजन आता है इसका, ठीक है। और रही बात रज़िया, तो रज़े यरजा रिजन व रिजवानन व रजान। यही रही बात ये कि जो है रिजन कैसे निकल जाएगा, रिजन इसलिए निकल जाएगा कि इसका जो है ऐन कलमा ज़ाद है लेकिन यहाँ पे इसका लाम कलमा ज़ाद है, तो ऐसा नहीं हो सकता है। फा ऐन और लाम कलमा तो तरतीब में कभी नहीं बदलेंगे, मसदर और फेल ऑफ इसमें आ, क्या कहते हैं माजी और मुज़ारे और मसदर में कभी भी फा ऐन लाम कलमा की तरतीब नहीं बदल सकती है, लिहाजा यहाँ पे तरतीब बदली हुई इससे इसको काट सकते हैं। और रही बात हमजे की, अगर हमजा होगा तो हमजा नहीं बदलता है, ठीक है, अलिफ या बदलता है, हमजा कभी जो है या के अंदर ऐसे तब्दील ऐसे तब्दील नहीं होता है, ठीक है, इसलिए ये वाला भी कट गया। रही इन्हीं दोनों में कंफ्यूजन थी तो थोड़ा सा अगर या तो याद हो आपको या जो है मेरा वाला लॉजिक लगा के आप निकाल सकते हैं अगर बिल्कुल भी याद ना हो तो, ठीक है जी। कोई कुछ कहेगा इसमें सवाल में, किसी ने कुछ पढ़ा हो कहीं पे, मतलब ऐसे सवालात के लिए? तो सभी लोग खामोश हैं। चलिए आगे चलते हैं। कलिमा इयादा मुश्तक़तुन मिन, ये भी जो है आ चुका है, इसका बताइए जवाब। जी अब्दुल मलिक, अब्दुल मलिक जवाब बताइए।
Sir last option.
दाल नंबर ये आदत, अच्छा आदत।
आदा या उदो इयादतन होता है तो आधा जीम होना चाहिए, दाल कैसे हो जाएगा? आप लोग कैसे कह देते हैं दाल, सोचते भी नहीं है आप लोग बिल्कुल भी।
जीम जीम सर, जीम दाल आदत।
जी कौन कौन रईस का साथ दे रहा है?
जी
आधा या उदो इयादतन होता है ना,
जी
जी जी
जी
तो दाल होना चाहिए या जीम होना चाहिए?
जीम सर।
जी।
जीम होना चाहिए।
सभी लोगों का इत्तेफाक है इस बात पर?
वादा होगा सर,
क्या
सर दाल लग रहा है सर, अलिफ या में नहीं होगा सर चेंज, वाव होगा।
वादा होगा सर।
ये अलिफ थोड़ी है, ये तो वो है ना, अब आधा है, आधा या वो तो इआदतन ही तो होता है।
होगा।
चलिए नहीं, ऐसे जो है दाल ही होगा,
अब आधा मान लेते हैं, तालील करके आधा बना देंगे।
सर ये दाल होगा
दाल होना चाहिए।
आधा ही होगा, आधा ही होगा, ठीक है।
सर।
हाँ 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 हाँ।
अब किसी के कहने से अपने जवाब में तब्दीली ना किया करें, ठीक है। आधा जो है ये क्या है, ये इसमें इस क्या है, माजी का सेगा है ये, ठीक है। यहाँ पे रूट वर्ड निकालना है। अवदा था असल में, वो आधा में तब्दील हुआ, तो रूट वर्ड जो है किससे निकले, अवदा से ही निकला है, आधा से नहीं निकला है, ठीक है, अवदा से ही निकला है, इसलिए दाल वाला सही होगा। जैसे अगर इसका जो है देखें कि आधा याउदु औदन व औदतन व इयादतन, ठीक है, तो ये माजी का सेगा, मुजारे का सेगा, मसदर है, ये तीन तरह के मसदर आते हैं इयादतन, ठीक है। इसलिए जो है कब इससे भी कंफ्यूजन हो सकती है, जैसे जो है मेरे कहने पे जो है कुछ लोगों को हो गई, तो इससे नहीं, ये जो रूट वर्ड का मतलब है कि जो है वाव था, असल में क्या था, असल में किससे मुश्तक हुआ है, तो अवदा से मुश्तक हुआ है, आधा से मुश्तक नहीं हुआ है, ठीक है। आधा तो खुद जो है अवदा से मुश्तक है, ठीक है। चलिए, अय्यन अल जुमला अस्सहीहा मिम्मा यल, तफरहु उसरती बिमन याती लिज़ियारतिही, तफरहु उसरती बिमन याती लिज़ियारतहा, तफरहु उसरती बिमन याती लिज़ियारतिहिम, तफरहु उसरती बिमन याती लिज़ियारतिहिन्न। तौसीफ आप बताएंगे,
तफरहु उसरती बिमन याती बिज़ियारतिहिम।
मतलब आप लोग आप कहना ये चाह रहे हैं कि ये वाला सही है, है ना?
जी जी।
चलिए, पहला वाला गलत क्यों है?
सही है सर।
जी जी फखरुज़्ज़मा, थोड़ा सा सब्र करें, थोड़ा सा सब्र कर लें बस। जी तौसीफ बताइए।
उस उसरतुन यहाँ पे मुअन्नस है, तो आखिर में जो ज़मीर है वो ही लाई गई है, हाँ होना चाहिए।
ठीक है, ठीक है। दूसरी वाली गलत क्यों है? जी दूसरी वाली गलत क्यों है?
एक सेकंड, तफरहु उसरती बा ही आएगा शायद,
नहीं नहीं, शायद या, या शायद या सही।
पूरा श्योर नहीं हूँ मैं, लेकिन
देखिए इसमें तो arabic में तो श्योरिटी चाहिए। चलिए आप कंफ्यूज हैं। चलिए ये वाला गलत क्यों है?
हिन्न ये मुअन्नस जमा है यहाँ पे हिन्न, तो ये उसरती के साथ नहीं आएगा, उसरतुन के साथ।
जी जी ओके। जो भी जवाब देना चाहेंगे वो जो है कमेंट बॉक्स में जवाब देंगे, जब तक कि मैं पूछूं ना उनसे। सना फारूकी आप बताइए।
और सना, सॉरी सॉरी, ये तो सही सर हैं, सॉरी, उनके अपनी भतीजी के नेम से वो आते हैं। नसरीन मंडल, आप बताइए।
जी।
जी नसरीन बताइए।
कौन सा वाला सही है?
जी जी।
ये तो दूसरा वाला सही होगा, तफरहु उसरती बिमन याती लिज़ियारतिहा, क्योंकि उसरत की तरफ मर्जा है उसका ज़ियारत का, तो उसरत मुअन्नस है इसलिए ज़ियारतिहा होगा।
ओके, पहला वाला क्यों गलत है?
पहला वाला लिज़ियारती ही है और उसरत तो मुअन्नस है, लिज़ियारती ही तो हाँ मर्जा तो मुज़क्कर हो गया, तो ये नहीं होगा।
ओके, चौथा वाला क्यों गलत?
तफरहु उसरती बिमन याती लिज़ियारती, ज़ियारती हुन्ना है इधर, तो ज़ियारती हुन्ना तो नहीं होगा, क्योंकि उस, उस उसरत जो है वो एक ही फैमिली को मतलब समझा रहा है, ये नहीं कि फैमिली के हर एक मेंबर को, मतलब सिर्फ गर्ल्स को ही समझा रहा है, ऐसा तो नहीं ना, तो इसलिए ज़ियारती हाँ ही होगा, ज़ियारती हुन्ना नहीं।
क्यों नहीं हो? तो ये ये क्यों होगा जब गर्ल्स को सिर्फ नहीं समझा रहा तो ले ज़ियारतिहा क्यों होगा?
उसरत की वजह से, क्योंकि उसरत जो वर्ड है ये मुअन्नस है।
चलो, तो आ, बाकी सारी बातें सही हैं। तफराह उसरती बिमैयाती, तो आप लोग यहाँ मैंने जो तरीका बताया कि आप लोगों ने देखा यहाँ तक जो है कोई दिक्कत नहीं है, सारा सेम है, तो इससे पहले का मसला नहीं है। असल जो है लिज़ियारा भी ठीक है, बस ये हु हा हुन्ना हम ज़मीर क्या होगी वो देखना है। तो हमें इसमें क्या करना होगा, हमें जो ज़मीर है उसका मर्जा ढूंढना होगा। लिज़ियारती ही, तो हु की जो ज़मीर है इसका मर्जा जो है आपका उसरा है, तो उसरा जो है ये मुअन्नस है, ये मुज़क्कर है, तो लिहाजा इस वजह से ये गलत हो गया। हाँ है, ये जो है इसकी तरफ लौट रही है, ठीक है, हा ज़मीर है, वाहिद मुअन्नस की ज़मीर है, ये भी मुअन्नस है, तो ये वाला हम सही मान लेते हैं, ठीक है। लेकिन हमें ये देखना है कि अगर ये सही तो चौथा क्यों गलत है, वो भी तो हा की ज़मीर, वो भी तो मुअन्नस की ज़मीर है। तो वहां पे हमें ये कहना होगा कि वाहिद वाहिद मुअन्नस है ये, और जमा मुअन्नस का सेगा उसकी तरफ नहीं लौटेगा, ठीक है। ये नहीं कि इसके अंदर लड़कियां लड़के ऐसा कुछ नहीं, बल्कि ये क्या है, ये वाहिद मुअन्नस का सेगा है, तो उसकी तरफ ज़मीर क्या लौटेगी, वाहिद मुअन्नस की लौटेगी, ठीक है। जमा मुअन्नस की ज़मीर नहीं लौट सकती है, और न ही जमा मुज़क्कर की ज़मीर, न ही वाहिद मुज़क्कर की ज़मीर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कौन सा सवाल है।
जी जी, वही
आयन अल जुमला,
मैं भी यही सोच रही थी, लेकिन
बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। आयन अल जुमला as-सहीहा मिम्मा यली, ठीक है, इसको बताएंगे हमें नासिर, आप बताइए सही कौन सा है और गलत कौन सा है। देखिए अगर नहीं बोलेंगे तो मैं रिमूव कर दूंगा यहां से, ठीक है।
मुबशरा आप बताइए।
जी सर।
जी बताइए, सही कौन सा है और गलत कौन सा है, गलत क्यों है? समझ में समझ नहीं नहीं आपकी आवाज नहीं आई, शुरू से दोबारा बोलिए।
सही है। मैं बोल रही सर बे वाला सही है।
ओके, बा वाला सही है, क्यों सही है ये? आपके हिसाब से हम इसको टिक लगा देते हैं सही का। चलिए ये मत बताइए क्यों सही है, ये वाला बताइए कि ये क्यों गलत है। जी कोशिश कीजिए। आयशा इनकी मदद कीजिए।
जी सर, ऑप्शन नंबर बारह सही होगा।
ओके,
यहाँ पे करातू के बाद ये किस्सतैन हालत नस्बी में है, ऊपर किस्सतान आया है जो कि रफ़ी में आएगा।
तो रफ़ी में नहीं आ सकता है।
कि नहीं सर, अगर करातू पढ़ेंगे तो हालत इसने खुद खरीदा है तो ये आ, फेल फाइल खुद भर रहा है और आगे वाला मफूल है, तो इस हिसाब से या के साथ आएगा किस्सताइन।
ओके ओके ठीक है, क्योंकि ये मुसन्ना का सीगा है और मुसन्ना का सीगा हालत नस्बी में जो है और हालत जर्री में उसका एराब या के जरिए आता है, या नून के जरिए, और अलिफ नून के जरिए हालत रफ़ी का एराब आता है, लिहाजा जो है किस्सतान नहीं आएगा, किस्सतैन आना चाहिए।
जी जी जी।
ठीक है, बाकी तो ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, अब चौथा तीसरा वाला क्यों गलत है?
सर तीसरा वाला अल्लातान आया है जबकि अल्लाताइन उसके मुवाफिक आना चाहिए था, हरफ मौसूल मौसूला किस्सताइन के मुवाफिक।
ओके, चौथा वाला क्यों गलत है?
उसमें लिखने में थोड़ा है अल्लाताइन, एक लाम नहीं है इसमें, तो इस वजह से।
ओके ठीक है, चलिए, तो यहाँ पे तकरीबन सारी बातें बिल्कुल भी बिल्कुल सही हैं। किस्सतान जो है हालत नस्बी में होना चाहिए क्योंकि यह मफूल भी बन रहा है, तो ये इसलिए गलत है। दूसरा वाला बिल्कुल सही है क्योंकि करातू हम पढ़ रहे हैं, करातू फेल फाइल हो गया, किस्सतैन जो है हमारा मफूल भी हो गया। अल्लतैन जो इसमें मौसूल है वो किस्सतैन के मुवाफिक आना चाहिए, तो जो है हालत नस्बी में होना चाहिए, तो हालत नस्बी में है। इश्तराइतुहुमा, हुमा की ज़मीर जो है लौट रही है किस्सतैन की तरफ, तो ये बात भी सही है। और अमसी तो अमसे है ही है हर जगह, ठीक है। और चौथा तीसरा वाला इसलिए गलत है कि अल्लतान आ गया, हालत रफ़ी का आ गया है, जबकि ये हालत नस्बी में होना चाहिए। और चौथा वाला इसलिए गलत है कि एक लाम नहीं दो लाम होता है अल्लतैन में। जैसे कि अगर अल्लज़ीना लिखना हो जमा वाला तो एक लाम के साथ, और अल्लज़ैने लिखना हो तो दो लाम के साथ। तो ये गलती भी आपको दी जा सकती है EXAM में, तो इस इस चीज को भी आपको याद रखना है। इसको पढ़ेंगे अल्लज़ैने, इसको पढ़ेंगे अल्लज़ीना, ठीक है। चलिए, युग़ज़ी हयाअन व युग़ज़ा मिन महाबतिही फमा युकल्लमु इल्ला हीन यब्तसिमु, ये शेर जो हम लोग पढ़ चुके हैं। और जो है यहाँ पे सवाल ये है कि कलिमतु हयाअन फी हाज़ल बैत मफ़ऊल लिअजलिही, मफ़ऊल मुतलक, मफ़ऊल मअ, मफ़ऊल बिही। जी जाहिद आप बताइए
जी सर, ये मफ़ऊल लिअजली ही है।
क्यों है मफ़ऊल लिअजलिही?
ये वजह बयान की जा रही है कि।
हम्म गुड गुड गुड। चलिए, तो ये बात बिल्कुल सही है, मेरे लिहाज से कोई इसमें इख्तिलाफ करेगा नहीं। तो ये जो है मफ़ऊल लिअजलिही है क्योंकि सबब बताया जा रहा है कि ये क्यों जो है अपनी निगाहों को नीचे क्यों करते हैं, बेसबबी हया, ठीक है, इसलिए मफ़ऊल लिअजलिही है। मफ़ऊल की कितनी किस्में होती हैं?
पाँच मफ़ाइल खमसा।
पाँच।
ओके चलिए इसको हम लोग देख लेते हैं, शायद मैंने जिक्र किया है। मफ़ऊल मफ़ाइल जो है पांच होते हैं, मफ़ऊल बिही, मफ़ऊल मुतलक, मफ़ऊल फी, मफ़ऊल लिअजलिही, मफ़ऊल माहू। आप लोग सभी का तारीफ भी जरूर याद करें और जो है मिसाल भी यहाँ पे देख लेते हैं। इस्म मंसूब युबय्यिनु मन औ मा वक़ा अलैहि फ़िअल फ़ाइल, यानी किस चीज़ के बारे में या किस चीज़ पर मतलब जो है कोई गैर ज़बील उकुल या कुल जिस पर जो है फेल फाइल का फेल वाक़ हुआ हो उस चीज़ को बयान करता है मफ़ऊल भी, जैसे कतबतु अद-दरसा, ठीक है। मफ़ऊल मुतलक मसदर मंसूब होता है, ये जो है फेल के बाद जिक्र होता है उसी लफ्ज़ से, यानी जो है जिस लफ्ज़ से फेल आया हो उसी लफ्ज़ से वो मसदर आता है जो कि इसके बाद मज़कूर होता है उस फेल के बाद। कभी तौकीद के लिए होता है, कभी बयान नौ के लिए होता है, कभी जो है बयान आला के लिए होता है, कभी अदद के लिए होता है। उसकी मिसालें यहाँ पर दे रखी हैं। नहजतु नहजल उक़लाई, नहजतु नहजल उक़लाई जो है, यानी जो है मैंने जो है अक्लमंदों के तरीके को इख्तियार किया ताकीद के लिए, ठीक है। और जो अदद को बयान करने के लिए खतौतु खुतवतैन, यानी मैं दो कदम चला, ठीक है। तो अदद बयान कर रहा है यहाँ पे खुतवतैन, तो ये भी क्या है, मफूल मुतलक है, ठीक है। और जो है बयान नौ के लिए फसबिर सबरन जमीला, मतलब कैसा, अच्छा सब्र करो, ठीक है। और जो है कभी आला पर जुलिद लिस्सु सौतन, यानी जो है चोर को जो है कोड़े मारे गए, तो जो है इसमें आला। तो ये तमाम जो है क्या मफूल मुतलक की अकसाम है, चार अकसाम है। कभी ऐसा आपको दे सकता है कि ये जो है एक तरफ कर दिया जाए इन चारों को, और इन चारों को एक तरफ कर दिया जाए, मैच the column के लिए आ जाए। कभी ये हो सकता है कि आपकी तारीफात दे दी जाए और आपको मफाइल से मिलाना हो, तो कुछ भी पूछ सकते हैं। मफूल फी जैसे जिसको ज़र्फ भी कहते हैं, ऐसा ज़र्फ जो किसी मकान या ज़बान को बयान करता हो जहां पर फेल वाक़ हुआ है, ठीक है। ज़र्फ की दो किस्में हैं, ज़र्फ ज़मान और ज़र्फ मकान। अगर वक्त को बताए, काम के करने के होने के वक्त को बताए, हुदूस होने के वक्त को बताए, तो ज़र्फ ज़मान कहेंगे। जैसे साफरतु लैलन, मैंने रात में सफर की, क्या है, इसको मफूल फी भी कह सकते हैं लैलन को, और ज़र्फ भी कह सकते हैं। और कभी जो है फेल के होने के मकान पर दलालत करे, जैसे जलस्तु इंदक, मैं तुम्हारे पास बैठा, तो ये मकान बता रहा है मैं किसके पास, तुम्हारे पास बैठा। मफूल लिअजली मसदर मंसूब यूज़उ बाद अल फ़िल लिबयान इल्लतिही, यानी जो है ऐसा मंसूब मसदर जो कि बयान इल्लत के लिए आता है, यानी जो है सबब हुदूसिल फ़िल, जो कि अभी मिसाल में आया था, साफरतु तलबन लिल इल्मी वक़फ़तु इकरामन लिल जद्दी वअलामतुहु अन यसिह वुक़ू जवाब लिमाज़ा फ़अलता, यानी जो है इसकी अलामत ये है कि अगर ये पूछा जाए कि लिमाज़ा फ़अलता तो उसका जवाब बन सके ये, ठीक है, कि लिमाज़ा साफरता, तूने सफ़र क्यों किया, तो साफरतु तलबन लिल इल्मी, लिमाज़ा वक़फ़ता, तू क्यों खड़ा हुआ, तो वक़फ़तु इकरामन लिल जद्दी, ठीक है, समझ में आ रहा है। मफूल माहू ऐसा मंसूब इसमें मंसूब जो कि वाव के बाद वाक़ हो, जिसे वाए मईयत कहते हैं, और वो क्या होता है, मा के माना में होता है। ये दलालत करता है अला मन हसल अल फ़िअलु बिहिम, कि काम किसके साथ जो है हासिल हुआ है। सिर्त व खालिदन, कि मैं और खालिद चले, तो जो है खालिद के साथ जो है मेरा चलना जो है वाक़ हुआ है, ठीक है। तो इसको आप लोग एक बार जरूर देख लीजिएगा जब मैं पी डी एफ डालूंगा उसमें ऐप पर। और इसको जिन लोगों का पहले से अजबर है तो कोई दिक्कत नहीं है, जिन लोगों को थोड़ा सा शक वगैरह था तो वो लोग एक बार इसको देख लेंगे, ठीक है। अय्यिन अल-जुमला अस्सहीहा मिम्मा यली, तमताज़ुल खुयूलुल अरबिय्यतु बिसुरअतिहा, तमताज़ुल खुयूलुल अरबिय्यतु बिसुरअतिहिम, तमताज़ुल खुयूलुल अरबिय्यतु बिसुरअतिहिन्न, यमताज़ुल खुयूलुल अरबिय्यतु बिसुरअतिहा। जी सुरैया नसीर आप इसको बताइए। उबैदुल्लाह आप बताइए।
जाहिद आप बताइए।
जी सर, अलिफ ऑप्शन सही है।
ओके, बा क्यों गलत है?
बिसुरअतिहिम है, क्योंकि अल-खुयूल जो है
हम्म
ये गैर उकूल है, इसलिए यहाँ पे वाहिद मुअन्नस होना चाहिए था, बिसुरअतिहा होना चाहिए था।
हम्म ओके, तीसरा वाला क्यों गलत है?
यहाँ पे हिन्ना है, वही यहाँ पे भी वाहिद मुअन्नस होना चाहिए था खुयूल की वजह से।
हम्म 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 और चौथा?
और पहला दाल दाल जो है युमताज़ होना, यहाँ पे युमताज़ है, तुमताज़ होना चाहिए था।
जी जी बिल्कुल सही बताया है जाहिद ने कि पहला वाला सही है, क्योंकि जो है इसका फाइल है ये फेल मुअन्नस है, फाइल जो है जमा मुकस्सर फाइल है, खैल जमा खुयूल, और उसकी जो है खुयूल की जो सिफत आ रही है वो भी वाहिद मुअन्नस आ रही है, और बिसुरातिया हा की जो ज़मीर आ रही है खुयूल की तरफ लौट रही है वो भी वाहिद मुअन्नस की है। इसके अंदर सारे कायदे जो है अरबी के पाए जाते हैं, लिहाजा ये सही है। दूसरा वाला इसलिए गलत है कि हम की ज़मीर आ रही है जो कि नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो है वाहिद मुअन्नस आनी चाहिए इस तो जो है इसलिए ये गलत है। तमसाजुल खुयूल अरबिय्यतु बिसुरअतिहिन्ना है जो कि जमा मुअन्नस है, वाहिद मुअन्नस के हुक्म में आमतौर पर होता है, इसलिए ये गलत है। ठीक है, यमताजुल खुयूल अरबिय्यतु बिसुरअतिहा, यहाँ पे यमताजो नहीं तमताजो होना चाहिए। ठीक है
जी
ये तुयूर की तरह ही खुयूल है, गैर ज़बील।
जी नसरीन, अब कौन बताएगा ये वाला सवाल? हाथ उठाए। फखरुज़्ज़मा, हम आपसे पूछना चाहते हैं कई बार, लेकिन मसला ये होता है कि आपकी आवाज़ ही नहीं आती है। अब हम जो है माजूर हैं आपसे ना पूछने पर।
जी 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 मेरे को भी बहुत अफसोस हो रहा है, आवाज ही नहीं जा रही।
जी जी रईस आप बताइए। अब मैं जिन लोगों के नाम ले रहा हूं वो लोग भाव ही नहीं दे रहे। जी रईस आप बताइए।
सर ये पहले वाला सही हो जाएगा।
चलिए, दूसरा क्यों गलत है?
सर यहाँ पे खमसता आया हुआ है ना, और इसी तरीके से ये तालिबुन भी आया हुआ है।
जी जी
देखो तेरह से लेके जो निन्यानवे तक की वो होता है तमीज़ जो होती है हमारी, वो जमा मजरूर होती, हाँ नहीं जमा मंसूब क्या होती है,
ठीक। हम्म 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 हम्म
इसमें कंफ्यूजन थोड़ा सा।
ओके, तीसरा क्यों गलत है?
ये खमसता है और तालिबन ये सिंगल आया हुआ है सर, यहाँ पे जमा होना चाहिए था।
ओके, चौथा क्यों गलत है?
ये खमसत आया हुआ है यहाँ पे, तो इस वजह से।
जी फायजा, आप इसको एक्सप्लेन कीजिए।
एक
सर ऑप्शन नंबर डी जो है, दाल जो है वो ठीक होगा, क्योंकि तुलाब जो है जमा, खमसा में ना मुअन्नस आती है, मुखालिफ आती है, और जो मादूद होता है वो जमा आता है और मकसूर आता है। और पहले में गलत इसलिए है क्योंकि वो मुअन्नस नहीं है। और खमसा।
क्या मुअन्नस नहीं है? ओके।
हम्म और दूसरे में दूसरे में है कि तालिब आया है तो तालिब नहीं आती, जमा मकसूर आती है। और तीसरे में तालिबन आया है जो कि उसकी है, मतलब वाहिद से लेकर निन्यानवे तक की है, तो ये भी गलत है। तो option number D I think सही होगा।
ओके,
बिल्कुल सही सर।
चलिए यहाँ,
I don't know मेरा पहला वाला <laughs> कैसे गलत हो गया था मे बी, बट
चलिए कोई नहीं, यहाँ गलती हो जाए कोई दिक्कत की बात नहीं है, EXAM में गलती नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे गलती होगा तो कुछ ना कुछ नया ही सीखेंगे, ऐसा नहीं है, गलती सबसे होती है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए एक चीज आप लोग याद करें, याद रखें कि जो हमारा तीन होता है, तीन से दस तक जो होता है उसके अंदर हमें क्या देखना है। एक चीज होती है अदद, एक चीज होती है मादूद, ठीक है, जिसको हम तमीज भी कहते हैं। इतनी बात समझ में आ रही है? अदद वो होता है जो गिनती होती है, जैसे चार पाँच तीन छः आठ दस पंद्रह पचास साठ अस्सी नब्बे सौ दो हजार तीन हजार दस हजार, ये जो है अदद है। और मादूद जो है जिसकी गिनती बताई जा रही है, तमीज भी उसी को कहते हैं, यानी जिसकी गिनती बताई जा रही है हमें, यानी जो है दो तीन चार जिसके बारे में बताया जा रहा है, दो बच्चे, तीन बच्चे, दस बच्चे, पचास बच्चे, दस बैल, बीस बैल, सौ बैल, पंद्रह बैल, ये जो बताया जा रहा है बैल जो है वो हमारा मादूद है। तो हमें तीन से दस में क्या याद रखना है कि हमें दो से तीन कायदे हैं। नंबर एक कायदा ये है कि जो हमारा अदद होगा वो जो है हमारा हमेशा मुखालिफ होगा। क्या होगा? मुखालिफ होगा मादूद के, किस चीज में? मुज़क्कर मुअन्नस होने में, ठीक है। ये जो है हमारा अदद के बारे में ये बात हो गई, मादूद के बारे में, ठीक है। मा, मादूद जो है अदद से मुखालिफ होगा, ये बात हो गई। दूसरी बात क्या हो गई? दूसरी बात ये हो गई कि जो हमारा मादूद है वो क्या होगा? जमा होगा, ठीक है। और तीसरी बात ये हो गई कि जो हमारा मादूद है वो मकसूर होगा, ठीक है। पहली बात क्या हो गई? अदद और मादूद जो है मुज़क्कर मुअन्नस होने में मुखालिफ होंगे। दूसरी बात हो गई कि जो मादूद है यानी जो तमीज़ है, यानी जो मादूद है जिसके बारे में चीज़ बताई जा रही है वो जमा आएगी। और तीसरी बात यह है कि वो मकसूर होगी। इतनी बात समझ में आई? इस कायदे से हमारा यहाँ पे काम बन रहा है, ठीक है। हमारी यहाँ से यहाँ तक तो आपको सब सेम दिख रहा है, लेकिन यहीं पे मसला फंसाया गया है। तो खमसो तुल्लाबिन इसलिए गलत हो जाएगा कि जो है तुल्लाब जो है क्या है? मुज़क्कर है।
मुज़क्कर और मुअन्नस हम कैसे डिसाइड करेंगे? हम वाहिद के एतबार से डिसाइड करेंगे, जमा के एतबार से हम डिसाइड नहीं करेंगे, ठीक है। ये वाला पॉइंट जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बाज़ जगहों पे इसी पॉइंट की वजह से गलती हो सकती है कि जो है हम जो है मुज़क्कर मुअन्नस होना मादूद का उसके वाहिद कलमे से डिसाइड करेंगे, ना कि उस जमा के कलमे से डिसाइड करेंगे जो वहां पे दिख रहा है, ठीक है। तो खमसो तुल्लाबिन, तुल्लाब की वाहिद क्या आती है? तालिब आती है। तो तालिब क्या है? मुज़क्कर है, लिहाजा खमसो नहीं खमसतो होना चाहिए, ठीक है। दूसरा ये है कि खमसतो तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे तालिबिन है। चलिए तालिबिन हम मान लेते हैं मजरूर तो है, लेकिन क्या है, ये जमा नहीं है, ये तुल्लाब होनी चाहिए, लिहाजा इस वजह से ये वाला गलत हो गया। तीसरा क्या है, खमसतो ठीक है क्योंकि तालिब जो है मुज़क्कर है, लेकिन इसको क्या होना चाहिए, एक तो मजरूर होना चाहिए, मंसूब नहीं होना चाहिए, तो ये गलती। दूसरी गलती कि इसके वाहिद नहीं जमा होने चाहिए, इसलिए ये दूसरी गलती है। यहाँ पे तुल्लाब होता तो सही होता, यहाँ जो है बिल्कुल सही है। क्यों सही है कि खमसतो जो है मुअन्नस भी है, तुल्लाब की वाहिद आती है तालिब जो कि मुज़क्कर है, मुज़क्कर मुअन्नस जो है यहाँ पे इकट्ठा हो गए, लिहाजा जो है ये वाली बात सही है। दूसरी ये कि यहाँ पे जो है तुल्लाबिन लिखा हुआ है, तो लिहाजा जो है मकसूर भी है, लिहाजा ये वाला ऑप्शन सही होगा। तीन से दस तक के कायदे को समझने में किसी तरह की किसी को कोई कंफ्यूजन?
नहीं सर, बिल्कुल से क्लियर।
जी रईस,
जी सर क्लियर।
गुड,
तो काफी दिन कभी ये समझ में ही नहीं आया था सर, बहुत पहले समझा भी था फिर दोबारा।
अभी समझ में आया?
हाँ अभी आ गया। और जब पढ़ते हैं तो समझ में आता है, अदरवाइज तो कुछ दिन दो दिन छोड़ दो तो फिर भूल जाते हैं।
जी। अदद अदद मादूद जो है इंग्लिश और उर्दू हिंदी दूसरे ज़बानों के अंदर जो है हम केजी नर्सरी में पढ़ते हैं, और अदद मादूद arabic ज़बान के अंदर जो है हम बी ए एम ए में आकर भी नहीं समझ पाते हैं, क्योंकि जो है हम सही से उसमें दिमाग नहीं लगाते, या जो हमारे पढ़ाने वाले होते हैं थोड़ा सा मतलब गुंजलक अंदाज में किताबों में लिखा होता है, जिसकी वजह से जो है हम थोड़ा समझने में दिक्कत हो जाती है, ठीक है ना।
सही है सर।
ऐसा कोई मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है।
हम्म।
इस पे जो है एक वाकया याद आ गया। हम लोग जो है बी ए सेकेंड ईयर में प्रोफेसर अयूब सर पढ़ा रहे थे लखनऊ यूनिवर्सिटी में। एक बार पेपर बना और बी ए सेकेंड ईयर का पेपर था, उसमें अदद मादूद पूछा गया था। तो जो है बनाने वाले के खिलाफ जो है किसी दूसरे डिपार्टमेंट के टीचर ने जो है शिकायत कर दी वी सी के पास कि जो है कि बी ए सेकेंड ईयर के अंदर ये लोग जो है गिनती पूछ रहे हैं, एक दो तीन चार पूछ रहे हैं, ये क्या पढ़ा रहे हैं बी ए सेकेंड ईयर के अंदर। तो जो है ये मामला पहुंचा प्रोफेसर साहब के पास और ये इनको जाना पड़ा। तो इन्होंने वी सी साहब को जाके बताया कि ये arabic का गिनती है, ठीक है, ये इंग्लिश वाली गिनती नहीं है, ये बी ए सेकेंड ईयर के लेवल की ही चीज है ये, ठीक है। तो ऐसा भी होता है।
जी।
ما زال المسلمون يعملون من أجل التضامن الإسلامي والسلام العالمي، كلمة تضامن ترجمتها بالإنجليزية۔ ठीक है, तज़ामुन के मीनिंग बताइए क्या होता है?
सॉलिडारिटी।
Solidarity, good. बाकी जो है अगर इसका हम तर्जुमा करना चाहें, देखना चाहें तो Muslim are still working for Islamic solidarity and world peace. ठीक है, मुस्लिमूना जो है माजाला जो है स्टिल के मीनिंग में आता है और ये जो है यामलूना जो है फेल मुजारे का सेगा है, तो जो है is R M के जरिए तर्जुमा होता है, कभी कभी विल के जरिए तर्जुमा होता है। ठीक है, तो Muslim are still working for Islamic solidarity and world peace. और जो है तंसीक, कोऑर्डिनेटिंग के माने, कोऑर्डिनेशन के माने तंसीक, तनासुक के मीनिंग में भी आता है। कोऑपरेशन, ताउन जो है मजलिस ताउन अल खलीजी क्या नाम है, उससे भी आप लोग इसको पकड़ सकते हैं। जो है कंसोलिडेशन के मीनिंग में आता है, अत-तौतीद, अत-तासील, अल-इंदिमाज, अल-इंज़िमाम, इस तरह के मीनिंग में आता है ये। तो ये जो है थोड़े से कंफ्यूजिंग वर्ड्स हैं, एक जैसे हैं, इनको ज़रूर याद कीजिए, ये दोबारा भी आ सकते हैं। कलिमा मुदव्वना तर्जुमतुहा बिल इंजलिजिया, तो डायरी, डायरी के मीनिंग आता है आपका मुज़क्किरात। ठीक है, मेमोयर जो है ये भी मुज़क्किरात के मीनिंग में आता है, ब्लॉग ये मुदव्वना के मीनिंग में आता है। ठीक है, और जो है नोटबुक ये जो है कुर्रासा के मीनिंग में आता है। एक हम लोग जो यूज करते हैं रजिस्टर, वो जो है सिजिल के मीनिंग में या इसी तरह जो है आपके दफ्तर के मीनिंग में भी आता है। ठीक है, और जो है डायरी के लिए और योमियात भी हम लोग यूज कर सकते हैं। तो ये भी थोड़े से करीब करीब वर्ड्स हैं, तो इसको भी आप लोग याद कर सकते हैं। अल इबारा अल अलाक़ात अस्सुनाइया तर्जुमतुहा बिल इंजलिजिया, तो अल अलाक़ात सुनाइया के लिए जो है यहाँ पे जितने वर्ड्स दे रखे हैं, ठीक है, ये तीनों वर्ड्स जो है इसके मीनिंग देती हैं अल अलाक़ात सुनाइया के। लेकिन यहाँ पे मसला ये है कि अलाक़ात सुनाइया के लिए डुअल रिलेशनशिप या बाइनरी रिलेशंस जो है ये जो है हम यूज नहीं करते, आमतौर पर यूज नहीं होता है। मुस्तामल जो है या जो है कसीरुल इस्तेमाल जो है वो बायलेटरल रिलेशंस है, लिहाजा यही वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, टू फोल्ड रिलेशन के और बाकी बाइनरी और डुअल रिलेशन जो है वो भी जो है अलाक़ात सुनाइया के मीनिंग में आते हैं, लेकिन जो है ये यूज नहीं होते हैं इस तरीके से जितना यूज जो है बायलेटरल रिलेशंस आते हैं। लिहाजा ऐसी जगहों पे हम जो है कसीरुल इस्तेमाल चीज़ों को ही हम फौकियत देते हैं, लिहाजा ये वाला ऑप्शन सही होगा। टू फोल्ड होता है रिलेशंस अल अलाक़ात अल मुज़दवजा। ठीक है, नेक्स्ट है is he okay तर्जुमतुहा बिल अरबिया, जी इसका बताइए।
हल हुआ बखैर।
पास है, पास है।
हाँ, सही है।
कैफ़ हालुहू का क्या तर्जुमा होगा?
How is how is
How is he?
जी बिल्कुल, जैसे how are you पूछते हैं कैफ़ हालुका, तो how are you क्यों सिर्फ जो ही और यू का तब्दीली हो गया है, तो how is he. हल हुआ बिखैर के लिए क्या तर्जुमा करेंगे?
Sir is he okay?
Is he okay?
अम हुआ बिखैर?
Same sir.
He is
हम्म तो और हो जाएगा।
Is he okay?
Okay, यहाँ पे जो है इससे पहले कुछ ना कुछ होगा, ठीक है, वो उसके बाद ये चीज पूछी जाएगी। और is he okay. हल लहुल खैर, हल लहुल खैर,
is okay?
He is okay तो आएगा ना सर, ऐसे मतलब हम कर सकते हैं।
नहीं नहीं, is he good, ठीक है, इसको ऐसे हम यूज कर सकते हैं। चलिए, बाकी जो है is he okay के मीनिंग में ये नहीं आएगा, ठीक है। चलिए, she has a smart mobile, तर्जुमतुहा bill अरबिया, जी इसका बताइए।
ऑप्शन नंबर अलिफ सर।
अलिफ सही है।
अलिफ
अलिफ ठीक होगा।
इंदहा जवालुन ज़कीउन।
ओके, बाकी यहाँ पे जो क्या देखना है कि हमारा जो है इंतहा यानी she has, तो ये तो जो है सारा सही है, लेकिन ये बताइए कि ये तरकीब क्या बनेगी। ये जुमले सारे सही हैं, बस जो है she has a smartphone के मीनिंग नहीं दे रहे हैं।
सर मुब्तदा खबर की तरकीब बनेगी सर इसमें।
इंतहा खबर मुकद्दम हो कि जवाल ज़की।
ओके, इंतहा जो यहाँ पे है ये खबर मुकद्दम है, जवालुन ज़कीयुन जो है ये क्या है, मुब्तदा मुअख्खर है। इस तरह के सवालात आने के पूरे चांसेस हैं, ठीक है, मुब्तदा मुअख्खर है। अब ये वाली गलती नहीं होनी चाहिए किसी की भी जो मेरे स्टूडेंट हैं, ठीक है। तो जो है जवाल स्मार्ट मोबाइल के लिए यूज करते हैं जवाल ज़की, और जो है जवाल जमील ये ब्यूटीफुल जो है या खूबसूरत के मीनिंग में आता है, तो जो है खूबसूरत वो वाला नहीं आते, जो है वो स्मार्ट मोबाइल के मीनिंग में नहीं आता है, ठीक है। गालिन मतलब कीमती जो है, एक्सपेंसिव मोबाइल, मुततव्विर माने डेवलप्ड मोबाइल, ठीक है। तो जुमले सारे सही हैं यहाँ पे, क्या कहते हैं अरबी के एतबार से कोई गलती नहीं है, बस मीनिंग अलग अलग दे रहे हैं, ठीक है। चलिए, अना फी बुस्तानी अहमद अल जमील तर्जुमतुहा बिल इंजलेजिया, सही कौन सा है, क्यों सही है, गलत है तो क्यों गलत है?
थर्टी फाइव क्वेश्चन करने, जल्दी जल्दी कीजिए जी, बताइए।
सर ऑप्शन नंबर थ्री ठीक होगा।
क्या
ऑप्शन नंबर थ्री।
जीम जीम वाला सही है।
ये वाला सही?
सी सर होगा,
जीम सर।
सी, सी बोला ना सर? सी।
सी होगा सर, सी।
जी जी।
जीम होगा sir, Jim. I mean the beautiful order.
सी होगा सर जी।
जी। चलिए
I am in the beautiful garden of Ahmed.
चलिए, ये वाला क्यों गलत है?
नर्सरी नहीं आता ना
चलिए ये वाला,
सर, गुड नर्सरी नहीं हो रहा है तो यहाँ पे मतलब नर्सरी नहीं आता तो ये भी गलती हो जाएगा
ये वाला क्यों गलत है?
सर, क्योंकि जमील जो है सिफत अहमद की नहीं है, बुस्तान की है।
क्यों सिफत अहमद की नहीं है?
सर इसलिए क्योंकि मुज़क्कर के लिए I think Jameel का वर्ड नहीं आता ऐसा।
क्यों नहीं आता है? आता है, बहुत आता है
आता है सर, लेकिन आ, मैं बताती हूँ सर, लेकिन यहाँ पर तो बुस्तान जमील जो है बुस्तान की ही है।
आप
नहीं नहीं, हम जमील जो अहमद की सिफत मान लें, क्या दिक्कत की बात है? अहमद भी मारफा है तो जो है क्या कहते हैं, ये मुज़ाफ़िले बन रहा है, ये भी मारफा है, जमील भी मारफा है, क्या दिक्कत की बात है?
हाँ एक मिनट सर। सर लेकिन सर ब्यूटीफुल नहीं आता ना फिर मर्दों के लिए, I think
नहीं सर।
जी हाँ हाँ।
और कोई कुछ कहना चाहेगा?
beautiful मर्दों के लिए नहीं आता।
सर यह बुस्तान मौसूफ है, जमील सिफत है, तो वो
क्यों रईस अल जमील को अहमद की सिफत नहीं मान सकते हैं? कोई कबाहत इसमें?
नहीं। जी जी
क्या कबाहत है बताइए,
सर।
सर
Appropriate Bustan,
sir इसमें इसमें मुताबिकत नहीं पाई जाएगी सर, अगर मान ही नहीं सकते सर, क्योंकि नकरा है वो वो
कैसे नहीं मान सकते हैं बताइए जरा, फिर इस पे बहस हो जाए आज।
सर अहमद तो अ, अल-जमील जो मारिफा इस्तेमाल हुआ है।
ठीक है, अहमद नाम है, मुज़ाफ़िले बन रहा है, तो ये मारफा नहीं है?
जी। नहीं सर, नहीं नहीं मुज़ाफ़िले बन ही नहीं रहा सर ये।
ये क्या है? ये बुस्तान क्या है ये फिर? बुस्तान मुज़ाफ और अहमद मुज़ाफ़िले नहीं बन रहा है? यही तो पढ़ेंगे, अनाफी बुस्तानी अहमद अहमद अल जमीली,
अहमद। जी जी जी।
यही तो पढ़ रहे हैं,
लेकिन जी पढ़ तो यही है।
तो ये तो मुज़ाफ़िले ही तो बन रहा है।
हाँ टोटल टोटल तो मुज़ाफ़िले बनना है।
बुस्तान की सिफत
अ,
सर
सर गैर मुनसरिफ अगर इजाफत हो जाए तो मुनसरिफ बन जाते ना, तो इसलिए इजाफत तो नहीं होगी।
सर
कोई क्यों नहीं? हम चलिए अगर इस कायदे के साथ हम अहमदे पढ़ लेते हैं, क्या दिक्कत है?
सर सर हम फिल बुस्तानी अहमदी पढ़ सकते हैं क्योंकि इसमें तो मुज़ाफ हो रहा है ना, और अल जमील ये सही हो सकता है, अहमद की जम, सिफत जमील आ सकती है क्योंकि ये मारफा है, वो भी मारफा है, वो ठीक है। लेकिन सर जब हम ऑप्शन में देख रहे हैं ना, I am in the garden of beautiful Ahmad, तो ब्यूटीफुल I think मर्दों के लिए नहीं आता है।
जी जी, हमने वो बात आपकी मान ली, ऑप्शन यही सही है, ठीक है। लेकिन मैं कुछ और मैं पूछ रहा था, वो बात जो है वो बन सकता है लेकिन यहाँ पे नहीं बनेगा, ठीक है रईस, क्योंकि जो है ना ब्यूटीफुल मर्दों के लिए यूज नहीं होता, हैंडसम यूज होता है।
जी
जमील के मीनिंग ही होते हैं हैंडसम और ब्यूटीफुल, दोनों मीनिंग होते हैं। वो किसकी सिफत बयान की जा रही है इंग्लिश में, उसके हिसाब से दोनों मीनिंग यूज होते हैं, ठीक है।
वसीम
अगर यही जो है यहाँ पे हैंडसम अहमद रहता, हैंडसम लिखा होता, तो हम बिल्कुल भी जो है जो है क्या कहते हैं ये वाला मान लेते हम, ठीक है, वरना लेकिन यहाँ पे ये वाला सही है, ठीक है। अगर यहाँ पे लिखा होता हैंडसम अहमद तो ये वाला भी सही हो जाता, ठीक है, लेकिन अहमद के लिए जो है ब्यूटीफुल यूज नहीं करेंगे, अगरचे जमील जो है दोनों हैंडसम और ब्यूटीफुल दोनों के लिए आता है।
ठीक है, ठीक।
चलिए, अल इबारा मुजल्ला फसलिया तर्जुमतुहा बिल इंजलिजिया, जी बताइए।
Option number A.
Option number A sir.
फसल माने सीजन होता है, ये याद रखिएगा।
हाँ सर, लेकिन मजल्ले के लिए क्वार्टरली वर्ड यूज होता है, मैगजीन्स के लिए सर।
इसके लिए
नसरीन, जो कराया जा रहा है पहले उस पर फोकस कीजिए। जी जी बताइए, <clears throat> क्या कह रहे थे फायजा?
सर ये मैगजीन्स के लिए क्वार्टरली मैगजीन नहीं आता ना, सीजनल तो नहीं आता।
सर ऐसा हो, हो सकता है ना कि सर साल में चार आती हूँ इसलिए क्वार्टरली, तो फसली या फिर इस हिसाब से ठीक होगा।
<clears throat> यहाँ भी वही मसला है कि
I think मुस्तामल क्वार्टरली है तो फिर यही ठीक होगा।
यहाँ पे भी वही मसला है कि अगर लफ्ज के एतबार से हम जाएंगे तो सीजनल मैगजीन भी इसका तर्जुमा बिल्कुल हो सकता है, ठीक है, इसमें कोई शक नहीं, कोई इनकार नहीं कर सकता। लेकिन यहाँ पे जो है मुस्तामल क्या है, मुजल्ला फसलिया जो है क्वार्टरली मैगजीन के मीनिंग में इस्तेमाल होता है, सीजनल मैगजीन के माने में इस्तेमाल नहीं होता है, ठीक है ना, इसलिए यही वाला सही होगा। लेकिन अगर कोई कहे कि वर्ड के हिसाब से हमें देखना है तो सीजनल मैगजीन भी सही है, लेकिन यहाँ पे ये सही नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि जो है असल में इस्तेमाल हम देखना पड़ेगा हमें, क्योंकि ये टर्म्स हैं, इसको इस्तेमाल जिस हिसाब से होता है उसी हिसाब से हमें करना पड़ेगा। तो क्वार्टरली मैगजीन जो है मजल्ला फसलिया होता है, क्योंकि हमारे जो है चार सीजन्स होते हैं और जो क्वार्टर मतलब होता है वन फोर्थ, ठीक है। जैसा कि आप लोग कभी खाने वाने होटल में जाते होंगे तो क्वार्टर हाफ जो होता है ना, मतलब वन फोर्थ हो गया, हाफ हो गया, उस हिसाब से, ठीक है। एनुअल मैगजीन के लिए क्या आएगा? <coughs> जी
सनविया।
एनुअल पीरियोडिकल मैगजीन के लिए क्या आएगा?
मजल्ला मौसमिया होगा ना, सीजनल मैगजीन।
नहीं, फसलिया भी हो सकता है, क्या दिक्कत है?
सनविया भी तो हो सकता है।
नहीं नहीं, सीजनल के लिए सनविया नहीं हो सकता है, ठीक है।
सनविया एनुअल
एनुअल के लिए सनविया होगा, ठीक है।
ठीक है ठीक है ठीक है सर।
पीरियोडिकल मैगजीन मजल्ला दौरिया, ठीक है।
मजल्ला। ठीक है।
चलिए, और सीजनल के लिए मौसमिया भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा कोई ऐसा नहीं है कि क्योंकि सीजन जो है मौसम के मीनिंग में भी आता है, ठीक है। चलिए, कलिमत इस्तिराब मुश्तक़तुन मिन, जी ये बताइए।
Option number one sir.
sir Sir बा।
ज़रब आएगा ज़रब।
देखो, जो जो कहेगा सही आंसर बताएगा उसको वजह बतानी पड़ेगी, ऐसे सिर्फ सही आंसर से नहीं काम चलेगा। सही आंसर तो बहुत से वो लोग भी बता देंगे जिन्होंने आंसर की देखी हुई इसकी, क्योंकि लामाला ये पेपर से लिया गया है। हमें यहाँ ये देखना है कि क्यों सही है। जी अशफाक साहब आप बताइए, बहुत देर हो गई आपकी आवाज सुने हुए,
Sir.
ज़रब से है सर।
क्यों है जरा बस
ज़रब इसका माजी में है, फिर इसका इब्दाल हुआ इसमें, ये इस तरब था असल में, इस तरब फिर ता को ता से बदलते हैं।
क्यों बदला गया? अगर कोई कहे कि त, जो है तौरबा था तो आप कैसे इसका इनकार करेंगे?
तलफ़्फ़ुज़ की सहूलत के लिए।
<laughs> कोई ना कोई कायदा तो होगा ना, ऐसे थोड़ी कि तलफ़्फ़ुज़ की सहूलत के लिए जो है हम ता से पढ़ने में क्या दिक्कत थी, इस तौरबा पढ़ लेते हम, क्या दिक्कत थी? जी अशफाक साहब आप कुछ बता रहे थे, आप क्या बताइए।
जी ये अलिफ इसका लग रहा है सही है।
अलिफ सही लग रहा है, ओके। और फायजा आपको क्या सही लग रहा है?
सर ऑप्शन नंबर बा ठीक है, ये ज़रबा है और ये फ़ेल खुमासी आता है इस तरह, और ता इसलिए है क्योंकि मुझे जहाँ तक याद आ रहा है दुआ सौ ज़ा ता सा इस टाइप के बाद जो वर्ड आते हैं ना उसको ता के बजाय ता से बदल कर लिखते हैं,
चलिए
ऐसा कुछ मुझे याद आ रहा है सर।
चलिए, तो यहाँ पे जो है थोड़ी सी चीज हम देख लेते हैं, क्योंकि अगर इस बार इज़्तिराब आया है तो अगली बार कोई और लफ्ज आ सकता है, ठीक है। तो एक चीज ये याद रखिए, एक नंबर, दाल, दाल और जा, ठीक है। ये तीन लफ्ज जो है, इफ्तियाल क्या होता है? इफ्तियाल ऐसे हुआ तो हमारा फा कलमा ये हुआ, ऐन कलमा ये हुआ, लाम कलमा ये हुआ, और ये ता जो है जायद है, अलिफ भी जायद है। अगर जो है फा कलमा दाल हो, दाल हो, जा हो, तो क्या करते हैं हम? तो इफ्तियाल की ता को क्या करते हैं हम जो है दाल से बदल देते हैं, ठीक है। दाल की मिसाल अगर किसी को याद आए तो
दखला से ईद ईद दखला से जगह ईद दखला हो जाए।
इद्दखला कर सकते हैं, इद्दा कर सकते हैं, ठीक है। और जाल की मिसाल
ज़करा, ज़करा से,
हाँ, इस ज़करा कर सकते हैं, इस दखरा, ठीक है।
इस दखरा।
और जो है क्या है, और जो है जा की मिसाल
ज़जरा,
ज़जरा सर, ज़जरा, ज़जरा ज़जरा
ज़खारा, ज़खीरा से।
ज़जरा, इस दजरा, ठीक है, इस दजरा, या जो है इस दहमा, ठीक है।
जी।
एक चीज हो गई। दूसरा कायदा है कि अगर जो है क्या हो, साद हो, ज़ाद हो, तो वो, ठीक है, तो व, तो हम क्या करते हैं इसको इसको जो है हम तो में बदल देते हैं, ता को तो में बदल देते हैं, ठीक है। जैसे
इस तरह हुआ, इस तबरा हुआ, इस तरह से करके
इस्तिलाह, ठीक है, इस्तिलाह, यहाँ पे जो है इज़्तिराब, ठीक है। और इसी तरह जो है इज़्तिलाम, ठीक है, हो गई तीनों की मिसाल हो गई ना, साद, ज़ाद और जो है इत्तिला, इत्तिला, ठीक है, सही सर।
इत्तिला कर सकते हैं।
और कोई क्या कायदा है क्या है यहाँ पे? सही सर, मुझे दो कायदे याद आ रहे हैं, चलिए वो नहीं है, अगर और कोई कायदा होगा किसी को याद है तो वो भी ऐड कर सकता है। मुझे ऐसा याद आ रहा है कि एक और कुछ है,
I think रा का कुछ है।
चलिए देख लेंगे, अगर कोई और होगा तो मैं ऐड कर दूंगा। चलिए चलिए, कंफ्यूजिंग वाली बात नहीं कर सकते, अगर हमें याद नहीं है पक्का तो हम नहीं बता सकते क्योंकि कंफ्यूजन उससे हो जाती है। तो ये दो तो कंफर्म है, ये दोनों आपको याद रखना है, ठीक है। दाल, जाल और जा हो तो उसके जो है ता को हम दाल से बदल देते हैं, जैसे कि ये मिसाल है यहाँ पे। और साद, ज़ाद, ता, जा हो तो उसकी ता को तो से बदल देते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आई सभी लोगों को?
चलिए,
जी
मैंने ये पेज इसीलिए रखा था कि मैं यहाँ पे ऐड करूंगा, लेकिन मैंने ऐड नहीं किया क्योंकि अरबी में मुझे चाहिए था। अशर किताब किताब नहव अल किताब मिन तालीफाती, सभी को पता है कि सी किताब है, ठीक है
हेलो सर। सर और एक कायदा।
जी। बताइए जी मीनारा, आप कुछ कहना चाह रही? जी बताइए मीनारा, आपकी आवाज अब नहीं आ रही है।
सर बाद में देख लेंगे।
चलिए बाद में देख लेंगे क्योंकि जो है वक्त नहीं है, हमें क्वेश्चन बहुत सारे करने। अशर किताब नहव तो हो गया है। कलिमत बकर अल्लती माना फुले, ये जमो, ये जो है इस किसकी जमा है ये? तो ये तो जो है जमा और वाहिद का जो खेल है, ये सारी चीजें आपके पढ़ाई के ऊपर है। आपने अरबी को कितने डीपली पढ़ा है उसी के एतबार से है। थोड़ा सा अगर देखना चाहें तो जो है इसको जो है वो आम तौर पर जो ऐसे जो होते हैं उसकी वाहिद में ता लगती है, ठीक है। तो जो रहेगा उसी के जो है मुनासिबत से ता लगा देंगे तो हो जाएगा। जैसे इसकी वाहिद बकरतुन है, ठीक है, बकरतुन जमा बकर, ठीक है, बकरतुन जमा बकर। इसमें जो है मुझे नहीं पता कि कोई कायदा होगा, अगर कोई कायदा हो तो बताए। रईस किसी को पता है? चलिए
जी, एक कायदा है कि अगर ता को हटा दिया जाए तो उसमें जमा हो जाते हैं और ता लाकर वो वाहिद बन जाते हैं। जैसे इलेही असदुल कलीमु तय्यिब, और ता को हटा दे तो कलीमु तो जमा हो जाएगा।
कलिमत जो है जिन्स के जो जो होती है जमा, ऐसा कुछ होता है। ओके ओके चलिए,
जी जी, सरमुल्ला जमी में एक कायदा है सर, सरमुल्ला जमी में कि ता को हटा दे तो जमा बन जाता है, ता को लेके आते तो वाहिद बन जाते। जैसे कुरान में।
ओके, वही वही मैं बताना चाह रहा था कि जो है आमतौर पर जो ऐसे तीन हरफी कलिमात होते हैं या इस तरह के जो होते हैं रुबाई, जो जिनकी जो जमा जो है अगर बगैर ता के है तो उसके और जो है वाहिद जो है ता के साथ आती है, तो इसलिए जो है ये वाला सही है।
जी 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 जी,
<coughs>
सर जैसे तमर से तमरा से तमर हो जाता है, नखला से नखल हो जाता है।
सरमुल्ला जमी में कायदा है सर।
जी जी बिल्कुल सही।
जी।
चलिए, आइन अल-जुमला as-सहीहा में, जी मीनारा, जी जी बताइए,
सर अब सर अभी मैं सर आप बोल रहे थे ना इफ्तिआल का और दो कायदा है, मैं बोल रही थी तो मेरी नेटवर्क नेटवर्क सही नहीं था, तो इसलिए आवाज नहीं जा रहा था।
जी बताइए।
हाँ जी सर, ये दो और है, जैसे कि हमजा फा कलमा में हमजा वाव और या आए तो उसके जगह में वो ता से बदल जाता है, जैसे कि अखजा, अखजा इत्तखजा हो जाए।
हम्म हम्म अख अखज़ा इत्तखज़ा हो जाता है, सही,
हाँ हाँ, वाहदा अगर आए तो इत्तहदा हो जाएगा,
गुड गुड।
वजाना आए तो इत्तजाना हो जाएगा।
हाँ मतलब यहाँ पे जो है खुद फे जो फा कलमा होता है वो जो है ता में बदल जाता है, ठीक है, यहाँ पे फा कलमा खुद ता में बदल जाता है, यहाँ पे ता जो है इफ्तियाल की जो ता है वो किसी और से नहीं बदलती है, ठीक है ना। यहाँ पे ये मसला है, यहाँ पे एक थोड़ा सा अलग मसला है, ठीक है। और जी मनीरा अगली बात क्या बताना चाह रही हैं आप?
हाँ जी सर, और एक है ना जो ता कल ता, अगर फा कलमा में ता हो तो वो ता ता एकदम हो, एक इदगाम हो जाएगा, वहाँ एक ता हट जाएगा, जैसे कि तबिया से इत्तबिया।
हाँ तो तशदीद हो जाती है, वो तो ता है ना, फिर तो एक असली ता हो गई, एक वो वाली ता हो गई, तो वहां सिर्फ जो है इदगाम होगा, तो वो अगर ये तो समझ में आ जाना चाहिए ऐसे, ठीक है ना। चलिए, आइन अल-जुमला यसनउल अहज़ियतु मिनल जिल्दी तस्नउल अहज़ियतु मिनल जिल्दी तुस्नउल अहज़ियतु मिनल जिल्दी तुस्नउल अहज़ियतु मिनल जिल्दी, इसका सही बताइए।
दाल होगा सर, दाल। तुस्नउल अहज़ियतु मिनल जिल्दी, दाल।
दाल।
ओके, यसनउल अहज़ियतु मिनल जिल्दी गलत इसलिए है क्योंकि अहज़िया मुअन्नस है, यसनउ मुज़क्कर है, और यहाँ पे फ़ाइल का जो एराब दिख रहा है यानी जो है ज़म्मा है, तो लिहाजा अगर हम इसको फ़ाइल मानते हैं तो ये फ़ेल जो है मुताबिकत नहीं रखता है। तस्नउल अहज़ियतु जो है ये जो है मुताबिकत तो रखता है, लेकिन जो है ये जो है हमारा जो है लाजिम है, जो है आपको अहज़िया को हम यहाँ पे फ़ाइल नहीं बना सकते हैं, ठीक है। सना यसना माने होता है बनाना, यानी मुताद्दी है ये, ठीक है। तो कोई बनाने वाला होना चाहिए जो कि यहाँ पे नहीं है। अगर अंता की ज़मीर यहाँ पे हम जो है मानते हैं बनाने वाले के लिए, तो फिर अहज़ियतो नहीं होना चाहिए, अहज़ियता होना चाहिए, ठीक है। इसलिए ये वाला गलत है। ये तुस्नाउल अहज़ियता मिनल जिल्दी, तो यहाँ पे तुस्नाउ जो है मजहूल लाया गया, तो मजहूल के लिए ज़रूरी है कि कोई उसका नायब फ़ाइल हो, और नायब फ़ाइल की का एराब क्या होता है, वो जो है ज़म्मे का होता है, और यहाँ पे अहज़ियता पे फतहा दिया हुआ है, इसलिए ये गलत है। लेकिन चौथा वाला इसलिए सही है कि ये जो है मजहूल का सेगा है, इसका नायब फ़ाइल जो है अहज़ियतो है, और इसका फ़ाइल जो है ये महज़ूफ है, ये नामालूम है। और इसमें होता यह है कि मजहूल के सेगे में कि जो मफूल बिही होता है वो नायब फ़ाइल की जगह पर आ जाता है, उसको फ़ाइल नहीं कहते हैं, उसको नायब फ़ाइल कहते हैं, यानी फ़ाइल के कायम मकाम आ जाता है, लिहाजा ये वाला सही हुआ, ठीक है। चलिए, लैसा मिन अक़सामिल अदब, ये बताइए। अल-किताबा, अल-खिताबा, अल-ख़याल, अश-शेरुल मलहमी।
ऑप्शन जीम सर।
जी सर।
जी बिल्कुल, ऑप्शन जीम जो है ये जो है अदब के अक़साम में से नहीं है, शेर मलहमी अदब के अक़साम में से है, लिखना किताबत जो है अदब, खिताबत भी अदब के अक़साम में से है। अगर ये कहा जाए कि अनासरुल अदब कितने हैं, तो अनासरुल अदब हमारे चार हैं, अल-आतिफ़ा, अल-माना, अल-उसलूब, अल-ख़याल। ये जो है ज़रूर याद रखें, इससे सवाल बनने के चांसेस हैं। नक़द के बाब में इसको इससे सवाल आपका बन सकता है। ख़याल किस में से है? अनासिर अदब में से है, अक़साम अदब में से नहीं है, ठीक है। तो इसको आप लोग ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आइन अल-जुमला अस-सहीहा मिम्मा यली क़वाइद शत्ता सबक़त लित्तलामीज़ दिरासतुहु, क़वाइद शत्ता सबक़त लित्तलामीज़ दिरासतुहा, क़वाइद शत्ता सबक़ लित्तलामीज़ दिरासतुहा, क़वाइद शत्ता सबक़त तलामीज़ दिरासतुहा। इसका इसमें कौन सही होगा ये बताइए।
जी जी बताइए।
बा बा सर।
चलिए, तो कवायद शत्ता, यहाँ तक तो सारी बातें सही हैं, आपको यहाँ पे टेंशन नहीं लेना है, इसमें जो है दिमाग नहीं लगाना है। आगे देखना है कि सबका सबकत में इख्तिलाफ हो रहा है, इसी तरह तलामीज में कोई दिक्कत नहीं है, दिरासतहु दिरासतहा में हो रहा है। तो हमें यह समझना है कि इसका मफहूम क्या निकल रहा है, यानी ये जो है मुख्तलिफ कवायद तलबा के लिए जिनकी पढ़ाई गुजर चुकी है, ठीक है, यानी हो चुकी है, तो लित तलामीज़े में तो कोई मसला ही नहीं है, यानी जो है सबकत का जो फाइल है वो जो है दिरासा बन रहा है, तो जब दिरासा फाइल बन रहा है तो ला महाजा दिरासा क्या है, मुअन्नस है, तो सबकत भी मुअन्नस ही आना चाहिए, ठीक है। इसलिए जो है ये जो है आपका जो है पहला वाला तो जो है ठीक है, यहाँ यहाँ मुअन्नस हो गया, लेकिन हु की जो ज़मीर है वो किसकी तरफ लौट रही है, किस चीज को पढ़ाया गया है, तो कवायद को पढ़ाया गया है, और कवायद हमारा जमा मुकस्सर है, लिहाजा ये वाला सही नहीं है, इस वजह से यहाँ पे दिक्कत हो गई।
कवायद कवायद
दूसरा क्या है, ये वाला बिल्कुल भी सही है, बिल्कुल सही है।
जी जी
क्यों सही है, मुअन्नस ये भी है, ये इसका फाइल भी मुअन्नस है, और हा की ज़मीर जो इसकी तरफ लौट रही है वो भी मुअन्नस है। कवायद शत्ता सबका लित्तलामीज़ी दिरासतुहा जो है, अगर जो है ठीक है, यहाँ पे क्या है, तो आपका जो है ये वाला जो है इसको अभी छोड़ते हैं, अभी इसमें बताऊंगा।
जी जी
कवायद शत्ता सबका तलामीज़ु दिरासतहा, तो ये वाला जो है क्या होगा, इसलिए किस लिए गलत होगा ये कोई बताएगा?
सबा का सबा का लिया सर, इसलिए सबका की वजह से
क्यों सबका की क्यों सबका की वजह,
सर मुअन्नस है ना इसलिए।
सबकत होना चाहिए,
क्यों सबकत होना चाहिए?
इसलिए कि कवायद है उसका फाइल।
कवायद फाल है सबका का,
सर दिरासत की वजह से
सर दिरासा दिरासा मुअन्नस है।
हाँ दिरासा मुअन्नस है, लेकिन यहाँ पे जो है ना आपको एक तरह से कह सकते हैं कि मॉडर्न arabic के एतबार से ये गलत है, लेकिन अगर इसमें थोड़ा सा गौर करेंगे, नहवीन के यहाँ जाएंगे तो इसकी गुंजाइश निकल सकती है। क्यों निकल सकती है? क्योंकि फेल और फाइल के दरमियान जब जो है क्या हो जाए, फासिल आ जाए, तलामीज जो है फसल
आ जाता है।
फासला हो जाए।
आ गया है, तो इसको जो है सही मान सकते हैं। लेकिन फिर हमें जो है एक नई चीज देखनी पड़ेगी कि जो है मॉडर्न arabic में ऐसा नहीं करते हैं, ठीक है, मॉडर्न arabic में ऐसा नहीं करते हैं, लिहाजा इन दोनों में औला यही है कि इस वाले को सही माना जाए, ठीक है।
जी बात सही।
लेकिन अगर इसकी तौजीह करके अगर हम पेश करेंगे तो कोई गलत नहीं करार दे सकता है, ठीक है। लेकिन अगर ऐसी कोई चीज अगर वो आ जाए कभी EXAM में, तो हमेशा जो है इसकी तरफ जाइएगा, ठीक है, इसकी तरफ नहीं जाइएगा, क्योंकि आपने अगर इसे कर दिया जो है क्या कहते लगा के आ गए ये वाला, आपने सोचा हम जो है डेयरिंग आदमी है, हम तो यही लगाएंगे, जब गलत मानेंगे तो हम देख लेंगे बाद में, तो ठीक है बाद में आप देख लेंगे, लेकिन आपने कंप्लेन कर सकते हैं, सिर्फ आप जो है पाँच सौ रुपये अपना लगा के जो है सिर्फ जो है वो कर सकते हैं, अपना जो है I D के जरिए कंप्लेन कर सकते हैं कि सर ये भी सही हो सकता है, लेकिन मानना ना मानना उन्हीं के हाथ में है, ठीक है। तो बाई चांस अगर उन्होंने नहीं माना तो आप कुछ कर नहीं पाएंगे, ठीक है। लिहाजा तो ऐसी डेयरिंग जो है EXAM में नहीं करना है, हमें ये वाला सही करके आना है, ठीक है। चलिए, यहसुदुल फल्लाहुल कमहा कलिमत मिन बाब, किस किस बाब से आता है ये बताइए। तो ये भी जो है, ये भी कोई ये क्या
सर फतह यफ्तहु से आता है।
अलिफ।
इसमें भी जो है हम कुछ नहीं कर सकते।
कौन सा?
ये जो है आपने कितना पढ़ाई की है, कितना जो है आपकी सलाहियत है, उसी पे ये सवाल हल होगा।
नसरा यंस।
थोड़ा सा जो है हम ये बना सकते हैं कि कभी जो है ऐन कलमे और लाम कलमे के अंदर हुरूफ हल्की हो, ऐन और लाम कलमे में हुरूफ हल्की हो तो वो फतह यफ्तहु से आता है, ठीक है।
जी
तो जो है ऐसा ये ऐन कलमा जो है और लाम कलमा जो है क्या है, इसके अंदर हुरूफ हल्की नहीं है बल्कि फा कलमे में हुरूफ हल्की है, तो इससे जो है फतह से जो आने का भी हम श्योर नहीं हो सकते हैं।
जी।
लेकिन जो है ये आता किससे, <coughs> तो नसरा यंसुरो से आता है।
नस
ये जितना आपने पढ़ा होगा उसी एतबार से आप इसको कर पाएंगे, ठीक है।
सर जीम समिया।
नसरा।
सीधा नहीं, नसरा यंसुरु।
नसरा से आता है फायजा, चेक कीजिए इसको, ठीक है। अव्वल मन वज़ा इल्म नहव, तो सबसे पहले किसने रखा? अबुल अस्वद दुवली ने रखा। इस सवाल में तो कुछ है नहीं ऐसे। Those are my brothers pen, हम अक़लाम अखी, हुआ उलाई अक़लाम अखी, तिलका अक़लाम अखी, उलाई का अक़लाम अखी। जी
इससे पहले वाला तीस सवाल दिखाइए ना, तीसवां सवाल
जी बताइए
क्या अव्वल मन से। जी ठीक।
जी। तो ऐसा करते हैं आज यहीं पर रहने देते हैं, कल जो है ये सवाल वो करेंगे। तीस सवाल आपके हो गए, ठीक है। असल में मैंने किसी को वक्त दे रखा था दस चालीस का, क्योंकि मुझे यकीन था कि साढ़े दस तक ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। इंशाअल्लाह कल जो है बाकी आगे करेंगे। जिनको भी कोई चीज़ समझ में ना आई हो दोबारा से ग्रुप में आप लोग पूछ सकते हैं। इन सवालात को मैं जो है वहाँ पे डाल दूंगा। कोई सी तरह की कंफ्यूजन है ग्रुप में डालिए, जिन जिन जिस टीचर के पास जो है जवाब होगा आपका वो जो है आपका जवाब दे देगा, क्योंकि सारे ग्रुप्स में आपके सारे टीचर मौजूद हैं। शर्माना किसी चीज़ में नहीं है, क्योंकि जब तक जो है आपका सही नहीं होगा जब तक जो है आप जो है EXAM में क्लियर नहीं कर पाएंगे। और पिछले बार आपको मैं बता दूं जो है मैंने जो है सिर्फ जो है दो हज़ार बाईस का जो मैंने पेपर देखा है उसके अंदर जो है इक्कीस सवाल जो है आपके ग्रामर और Translation और वर्ड मीनिंग से हैं, और अराउंड चार सवाल जो है आपके बाकी इनसे, यानी टेंथ यूनिट से कुल जो है पच्चीस सवाल हैं, यानी वन फोर्थ सवाल जो है आपके टेंथ यूनिट से आए हुए हैं, ठीक है। और जो है ये टेंथ यूनिट ऐसा है कि इसके लिए कोई किताब नहीं है, कोई चीज़ नहीं है। आपका जो इल्म है पहले से एम ए के लेवल तक आपने जो कुछ पढ़ा है उसी की बुनियाद पर आप ये हल कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो कुछ हमसे हो पा रहा है हम आप लोगों के लिए कर रहे हैं, ताकि जो है आखिरी टाइम में कुछ ना कुछ आप लोगों के लिए हो जाए। तो इसको जो है ज़रूर देख लीजिएगा, और जो कुछ भी समझ में ना आए तो दोबारा से वीडियो देख लीजिए या मुझसे पूछ लीजिए, किसी से पूछ लीजिए, ग्रुप में डालिए, वो बता देंगे आपको, ठीक है। फिर मिलते हैं इंशाअल्लाह।